So hello everyone and good evening सभी को। उम्मीद करता हूँ मेरी वॉइस प्रॉपर आ रही होगी सभी तक। एक बार कंफर्म कर देंगे, फिर हम लोग स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर जो कि रहने वाला है सेंसस पे बेस्ड। ठीक है, सेंसस से जितने भी क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं वो सारे इस वीडियो हम लोग कवर करने वाले हैं। ठीक, तो एक बार कंफर्म कर देंगे सारी चीज़ें प्रॉपर हैं। रोहित, ईशु, संजना, दिनेश, चेतन, सुभोजीत, सोनिया शर्मा, सौरभ मिश्रा, सबको गुड इवनिंग। तो स्टार्ट किया जाए फिर सेंसस, जिसको कि हिंदी में जनगणना बोलते हैं। अब ये टॉपिक स्टार्ट करने से आपको पहले ही बता दूं, ये टॉपिक बहुत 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 इंटरेस्टिंग है, मतलब आपको मज़ा आ जाएगा पढ़ के, इतना इंटरेस्टिंग है। ठीक है, आपने ऐसा टॉपिक पढ़ा नहीं होगा आज तक, तुमको मजाक लग रहा होगा, है ना, इतना तो हमको ही पता है सर, अभी तुमको पता चल जाएगा। अभी स्टार्ट करें फिर। हम्म। चलो तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ये सेंसस क्या होता है, what is census, जनगणना क्या होता है। तो सेंसस जो है एक चिड़िया का नाम है। ये चिड़िया क्या करती है, हर दस साल में घर घर जाके लोगों को गिनने का काम करती है। कितने पढ़े लिखे हैं ये काम करती है गिनने का, कितने मेल हैं कितने फीमेल हैं, कौन से धर्म से हैं, ये सब करना इस चिड़िया का काम है। ठीक है, अब ये जो चिड़िया का काम है, ये सेंसस जो कर रही है, मतलब कि एक तरह से जो सारी चीज़ें गिन रही है, इसकी हिस्ट्री समझते हैं कब से इसने इस चिड़िया का जन्म हुआ। तो इस चिड़िया का जन्म हुआ सबसे पहले 1872 में, 1872 में। एक वॉइसरॉय हुए इंडिया के जिनका नाम क्या था, मेयो। लॉर्ड लगाना है तो लगा सकते हैं अपनी सुविधा अनुसार, लेकिन मैं तो नहीं लगाऊंगा। ठीक है, तो मेयो, बाकी इनके नाम क्या आगे लगा सकते हैं, थोड़े ठीक थे, ये हो गया, रिपन हो गया। ठीक है, तो ये जो मेयो थे इंडिया के वॉइसरॉय, अब आपको पता होना चाहिए कि एट कौन, आप बताओ कौन सा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट था जिसके तहत गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया को वॉइसरॉय का एक तरह से उपाधि दिया गया। तो ये इंडिया का वॉइसरॉय था 1869 से लेके 72 तक के बीच में, और इसी के टाइम पे इंडिया में पहला सेंसस यानी पहली जनगणना हुई। और ये जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1858, ये हम लोग एक्ट वाली जो क्लासेस को कर चुके हैं, जहाँ पे हमने देखा था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जिस 1858, जिसको कि हम क्वींस प्रोक्लेमेशन के नाम से जानते हैं, जहाँ से सेक्रेटरी ऑफ जनरल की पोजीशन क्रिएट की गई थी, जहाँ से क्या किया गया था, पंद्रह मेंबर की एक काउंसिल क्रिएट की गई थी, ईस्ट इंडिया कंपनी को अबॉलिश किया गया था। उसी ने ये बोला था कि गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया आपसे जो है वॉइस राय हुआ करेगा। तो इन मेयो के टाइम पे हुई थी 1872। लेकिन दिक्कत ये थी कि ये कंप्लीट नहीं थी, not complete, not synchronised, पूरी तरीके से नहीं हुई थी।
मेयो जी जो है इसको पूरी तरह से एग्जीक्यूट नहीं कर पाए थे। फिर आए थे हमारे रिपन जी, ठीक है। रिपन, इनके नाम के आगे भले लॉर्ड लगा सकते हैं आप, तो इन लॉर्ड रिपन की अगर हम बात करें तो ये इंडिया के वॉइस रहे रहे 1880 से लेके अठारह तक। इनके बीच में एक आया था लिटन, उसके नाम के आगे तो बिल्कुल लॉर्ड नहीं लगा सकते, ठीक है। तो हिस्ट्री में हमने क्या क्या पढ़ा था रिपन जी से रिलेटेड, कि इन्होंने वर्नाकुलर प्रेस एक्ट जो कि लिटन लाया था 1878 में, उसको रिपील किया। फर्स्ट फैक्ट्री एक्ट 1888 में आया। Father of local self government के नाम से इनको जानते हैं, हम लोगों ने पॉलिटी में पढ़ा था, ठीक है। और इल्बर्ट बिल जो आया था वो भी इन्हीं के टाइम पे आया था। जो एजुकेशन कमीशन था, हंटर एजुकेशन कमीशन, वो भी इन्हीं के टाइम पे आया था, रिपन के टाइम पे। और इन्हीं के टाइम पे इंडिया का फर्स्ट कंप्लीट या फिर सिंक्रोनाइज्ड वर्ड भी लिख के आ सकता है, पूर्ण जनगणना हुई, फर्स्ट कंप्लीट CENSUS हुआ। कब? 1881 में, 1881 में। यहाँ तक वो पूछ लेता है, जैसे I think UP PCS पिछले वाले एग्जाम में जो हुआ था कि मतलब उसने लिखा नहीं था, ठीक है। अब मुझे पता है आपके मन में एक डाउट आएगा कि अगर आ, आ गया यहाँ पर कंप्लीट ना लिखा, जो कि यूपी पीसीएस में अभी आ, पूछा था जो पिछला वाला एग्जाम हुआ था, तो फिर पहले तो उसने मेयो माना, ठीक है, बट उस I think उसने लिखा था कि पहला कब हुआ था, तो ऑप्शन में था 1871, मतलब ऐसा था 1881 इस तरह से ऑप्शन में थे, और उसने 1871 माना था पहले, ठीक है। फिर उस पर वो हुआ, ऑब्जेक्शन हुआ, then 1881 माना था। तो ये आपके एग्जाम में लिख के आएगा, ठीक है, ये चीज़। अब उसके बाद एक क्वेश्चन कि इस टाइम पे CENSUS कमिश्नर कौन था? जब ये पहला कंप्लीट CENSUS हुआ था तो इस टाइम पे हमारा CENSUS कमिश्नर कौन था? तो CENSUS कमिश्नर था डब्ल्यू सी प्लॉडन। कमिश्नर जी का नाम था डब्ल्यू सी प्लॉडन। लेकिन अभी कहानी में ट्विस्ट है। क्या ट्विस्ट है? ट्विस्ट ये है कि भले पहला CENSUS 1872, पहला कंप्लीट CENSUS 1881, लेकिन पहला CENSUS किसी सिटी का, first census of a city, ये कंडक्ट करवाया गया था ढाका में एटीन, एटीन थर्टी में, 1830 में। और इसके अगर हम CENSUS कमिश्नर की बात करें तो ये CENSUS कमिश्नर थे हेनरी वॉल्टर, और इसीलिए हेनरी वॉल्टर को हम बोलते हैं फादर ऑफ इंडियन CENSUS, यानी कि CENSUS जनगणना का पिता बोलते हैं, फादर ऑफ इंडियन CENSUS. अब आप पूछेंगे मदर किसको बोलते हैं, तो मदर किसी को नहीं बोलते हैं, ठीक है। तो फादर ऑफ इंडियन CENSUS हैं हेनरी वॉल्टर। क्लियर? ये जो CENSUS होता है, CENSUS is conducted census, ये तो मुझे ये चीज़ को यहीं पे लिख देना चाहिए कि census is conducted after every ten years, conducted after every ten years, यानी हर दस साल के बाद जो है CENSUS कंडक्ट करवाई जाती है। क्लियर? अब ये जो CENSUS है हर दस साल में तो कंडक्ट करवाई जाती है। अभी हम्म, चलो यहाँ पे पहले हम देख लेते हैं जो पहले CENSUS हुई है उसके बारे में। तो पोस्ट इंडिपेंडेंस अगर मैं बात करूँ, ठीक है, पोस्ट इंडिपेंडेंस यानी आज़ादी के बाद जो हमारी पहली CENSUS हुई, ठीक है, पोस्ट इंडिपेंडेंस जो फर्स्ट CENSUS हुई that was in the year 1951, 1951 में सबसे पहले ही CENSUS हुई पोस्ट इंडिपेंडेंस। और जिसके बारे में हमें इस लेक्चर में पढ़ना है, लेटेस्ट जो हुई सबसे, वो है 2011 की, 2011 की। हर 10 साल में होती है, उन्नीस सौ इक्यावन, इकसठ, इकहत्तर, इस तरह से 2011 तक हुई। एक क्वेश्चन आप आंसर दीजिए जल्दी से कमेंट में, जो हम लोगों ने पॉलिटी में पढ़ा था कि हर CENSUS के बाद आर्टिकल 82 के तहत क्या बनाया जाता है, किसका गठन किया जाता है, so that inter state and intra state parity को मेंटेन किया जा सके for the representation in the parliament. दूसरा क्वेश्चन पता है आपसे यहाँ से क्या बनेगा, वो तो चलो ऐसे ही मैंने पूछ लिया, वो यहाँ से क्वेश्चन नहीं बनता, वो तो पॉलिटी का क्वेश्चन है। क्वेश्चन ये बनेगा कि कितने नंबर का CENSUS है, तो ध्यान रखिएगा ये फिफ्टींथ CENSUS है इंडिया का, पंद्रहवीं जनगणना है भारत की। लेकिन अगर आफ्टर इंडिपेंडेंस पूछेगा, पोस्ट इंडिपेंडेंस, कि इंडिपेंडेंस के बाद ये यहाँ पे हमने कैलकुलेट किया 1872 से अगर हम कैलकुलेट करना स्टार्ट करेंगे तो, लेकिन अगर हम आफ्टर इंडिपेंडेंस कैलकुलेट करेंगे तो ये इंडिया की सेवेंथ CENSUS निकल के आएगी, सातवीं जनगणना। और आर्टिकल 82 का यूज करके, अनुच्छेद 82 का यूज करके हम डीलिमिटेशन कमीशन परिसीमन आयोग का गठन करते हैं। और ये कितनी बार किया गया है जरा कमेंट बताइए। और ये हम लोगों ने पढ़ा था कि डीलिमिटेशन कमीशन पे फ्रीज कर दिया गया है टू कौन से अमेंडमेंट के थ्रू, एट्टी फोर्थ अमेंडमेंट ने इसको 2026 तक, 2026 तक इसको पूरी तरह से फ्रीज कर दिया है। और एट्टी सेवेंथ अमेंडमेंट ने यह बोला था कि जो 2001 में CENSUS हुआ था उसके बेसिस पे आप डीलिमिटेशन करेंगे, ये बोला था एट्टी सेवन CENSUS ने, ये हम लोगों ने पॉलिटी में पढ़ा था। तो अब बात ये आती है, आपके दिमाग में ये डाउट आना चाहिए कि ये चिड़िया 2011 में आई थी, 2021 में आनी चाहिए थी, फिर तो 2021 वाला लेटेस्ट वाला होना चाहिए था, अभी तो हम 2024 में हैं। तो ये जो चिड़िया है ना, इसको कोरोना हो गया था, कोविड हो गया था इसको, तो ये चिड़िया उड़ नहीं पाई जब उड़ना था 2021 में। फिर इसने उड़ना चाहा पोस्ट कोविड वैक्सीन लेने के बाद, मोदी जी ने नहीं उड़ने दिया, बोलते हैं बेटा रुक जाओ अभी चुनाव हो जाने दो, तो मोदी जी ने पर काट दिए। मोदी जी ने बोला अभी 2024 में यानी कि अगला CENSUS होगा, 2024 में जब इलेक्शंस हो जाएँगे तो उसके बाद हमारा CENSUS कंडक्ट करवाया जाएगा। बात यह आती है कि CENSUS कंडक्ट करवाता कौन है, डेटा कौन कलेक्ट करता है, ये सारी चीज़ें कौन करता है? कंडक्टिंग अथॉरिटी अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो कंडक्टिंग अथॉरिटी कौन है सेंसस की? तो कंडक्टिंग अथॉरिटी है office of, office of registrar general, office of registrar general इसके कंडक्टिंग अथॉरिटी है, and census commissioner of India, census commissioner of India, ये आते हैं मोहा के अंडर। मोहा ये क्या होता है? ये है मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स। कौन है अभी मिनिस्टर ऑफ होम अफेयर्स? तो ये कंडक्ट करते हैं, ठीक। अब यहाँ से हम स्टार्ट करने वाले हैं क्या? यहाँ से हम स्टार्ट करने वाले हैं जो हमारा लेटेस्ट सेंसस हुआ है, सेंसस 2011, 2011 की जनगणना, जो कि हमारी 15वीं जनगणना है आफ्टर, अगर हम सिंस 1872 बात करें, और सेवेंथ है सिंस इंडिपेंडेंस। ऑलराइट, सबसे पहली चीज इसमें रजिस्ट्रार जनरल कौन रहे? रजिस्ट्रार जनरल कौन रहे इसमें? तो इसमें रहे सी एम चंद्रमौली, ठीक है, सी एम चंद्रमौली इसमें रहे रजिस्ट्रार जनरल। इसका मोटो क्या रहा? इसका मोटो रहा आर सेंसस आर फ्यूचर, यानी हमारा जनगणना हमारा भविष्य, are census our future. Alright, ये मोटो रहा हमारा। Now talking about population, अब यहाँ से हम स्टार्ट कर रहे हैं एक्चुअल में, बट बिफोर that एक चीज़ मैं आपको बता दूँ कि अगर आपसे पूछ ले क्वेश्चन कि यहाँ पे कितने स्टेट्स और यूटीज का डेटा लिया गया, कितने राज्य और कितने केंद्र शासित प्रदेश, तो 35। डिस्ट्रिक्ट वैसे पूछेगा नहीं, लेकिन अगर पूछ ले फिर भी तो 640। यहाँ पे देखिए डेटा भर भर के है इस पर्टिकुलर सेशन में, इस पर्टिकुलर सेंसस टॉपिक में, लेकिन मैं रिस्ट्रिक्ट करने वाला हूँ खुद को उस लेवल तक कि जहाँ तक आपका काम आराम से चल जाए, ठीक है। और इसका बेस क्या रहा है? बेस जो अभी तक के क्वेश्चंस रहे हैं, जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं आपके एसएससी या फिर डिफरेंट एग्जाम्स में, ठीक है, आप कोई भी एग्जाम उठा सकते हैं, सब में ही ऑलमोस्ट क्वेश्चन आते हैं, तो वो बेस रहा है। अब इसके बाद कल को अगर कुछ एसएससी ने एकदम ही, क्योंकि डेटा है, डेटा में पूछने में क्या है, लेकिन याद करने में तो बहुत डिफिकल्ट है, तो अगर फॉर एग्जांपल अभी एग्जाम होंगे आगे, अगर कोई डेटा ऐसा आ जाता है जो कि चांसेस कम, बहुत बहुत कम है, क्योंकि यहाँ पे मैं सफिशिएंट अमाउंट ऑफ डेटा जो इंपॉर्टेंट है एग्जाम पर्सपेक्टिव से कि भी लोड ना भी हो, लोड ना भी आपको लगे ज़्यादा, क्योंकि लोड तो थोड़ा तो लगेगा, ठीक है, थोड़ा तो लगेगा, बिल्कुल लगेगा, ऐसा भी ट्रू बात नहीं है, सच, सच्ची बात नहीं है, लेकिन वो तो थोड़ा आपको बेयर करना पड़ेगा। लेकिन मैं अपने साइड से कम करने की मैंने खूब कोशिश यहाँ पे करूँगा, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी, कितने स्टेट्स एंड यूटीज़ एंड कितनी डिस्ट्रिक्ट रही हैं।
अब यहाँ पे आते हैं किस पे? पॉपुलेशन पे सबसे पहले कि यानी कि जनसंख्या पे पहला हमारा टॉपिक रहेगा। जैसे हम जनसंख्या देखेंगे, फिर उसी में हम उसकी जनसंख्या की सेक्स रेशियो, पॉपुलेशन, ठीक है, और लिटरेसी रेट, ये सब पे आएँगे धीरे धीरे, ठीक है। तो टोटल पॉपुलेशन अगर हम बात करें इंडिया की, इस CENSUS के अकॉर्डिंग रही है one two one zero point two million. एक मिलियन में कितने ज़ीरो होते हैं? इसको इन शॉर्ट में बोल सकता हूँ one point two one billion. ये पॉपुलेशन इतनी है कि आप यूएसए की पॉपुलेशन मिला लीजिए, आप इंडोनेशिया की पॉपुलेशन मिला लीजिए, आप ब्राज़ील की पॉपुलेशन मिला लीजिए, आप पाकिस्तान की पॉपुलेशन मिला लीजिए, अभी यही नहीं और सुनिए, बांग्लादेश की मिला लीजिए, जापान की मिला लीजिए, सबकी मिला लीजिए, तब कहीं जाके पॉपुलेशन बनेगी। और ये तो 2011 की बात है। अभी आपको पता है कि इंडिया तब second most populous country in the world होता था। इंडिया टोटल वर्ल्ड की पॉपुलेशन का 17.5% of total world population resides in India according to 2011 का CENSUS. लेकिन तब तो हम सेकंड नंबर पे आते थे, अभी तो हम फर्स्ट नंबर पे आ गए हैं, ठीक है, चाइना को पछाड़ के। तो अभी देखिएगा जो नया CENSUS आएगा, world population resides in India, is that clear? और अगर चाइना का पूछ ले तो 19.4%, ये 2011 के CENSUS ने बोला था चाइना का, ठीक है। अब यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं कि मेल और फीमेल पॉपुलेशन का क्या हिसाब रहा। तो टोटल पॉपुलेशन तो मैंने आपको बता दी, टोटल मेल पॉपुलेशन 623.7 मिलियन, और अगर फीमेल पॉपुलेशन की बात करें कि महिला जनसंख्या कितनी रही, 585.5 मिलियन, ये फीमेल पॉपुलेशन रही। अब थोड़ी बात कर लेते हैं कि हाईएस्ट लोएस्ट, यहाँ पे जो यहाँ पे मैं स्ट्रक्चर लिखने जा रहा हूँ, मैं कोशिश करूँगा, कोशिश क्या मैं करूँगा ही करूँगा, इस पूरे स्ट्रक्चर को मैं through out the lecture follow करूँगा कुछ भी लिखने के लिए। जैसे यहाँ पे मैं क्या लिखने वाला हूँ कि हाईएस्ट किस स्टेट की है, लोएस्ट किस स्टेट की है, हाईएस्ट किस यूटी की है, लोएस्ट किस यूटी, यूटी मतलब यूनियन टेरिटरी मतलब केंद्र शासित प्रदेश, और हाईएस्ट किस डिस्ट्रिक्ट की है जिले की, और लोएस्ट किस डिस्ट्रिक्ट की है। क्लियर? तो यही सेम फॉर्मेट रहने वाला है, तो जो लोग नोट्स बना रहे हैं तो कोशिश करें कि इसी फॉर्मेट में लिख लें तो याद करने में आसानी रहेगी। अब हाईएस्ट की अगर हम बात करें तो किस स्टेट की पॉपुलेशन हाईएस्ट है सबसे, तो ये है हमारा यूपी, उत्तर प्रदेश की। कितनी है नंबर याद करने की जरूरत नहीं है, परसेंटेज थोड़ा ध्यान रख लेना कि टोटल, टोटल सारे स्टेट जित पूरे इंडिया की पॉपुलेशन का 16% यूपी में रिसाइड करता है, पूरे मतलब जो हमारा इंडिया उसका, ठीक, रफली 20 करोड़ है, वैसे तो 19.95 समथिंग करोड़ है यूपी की पॉपुलेशन, लेकिन वो ये नंबर आपको याद रखने की जरूरत नहीं है, परसेंटेज याद रखिएगा। इसके बाद आता है महाराष्ट्र। महाराष्ट्र की अगर हम बात करें तो इसमें परसेंटेज मत याद रखो, बस इतना याद रखो, UP then Maharashtra then Bihar.
ये ऑर्डर आपने याद रखना है। लोवेस्ट अगर हम बात करें तो लोवेस्ट है सिक्किम की। अभी चलो मैं आपको बताऊंगा कि लोवेस्ट सिक्किम की तो है, लेकिन अगर हम स्टेट और यूटी सबको ही मिला लें तो लक्षद्वीप आंसर हो जाएगा। एल से लक्षद्वीप और एल से लोवेस्ट। लक्षद्वीप लोवेस्ट पॉपुलेशन है किसी भी केंद्र शासित प्रदेश हमारे कित, पहले तो अभी ये डिसाइड कर लो आप कितने स्टेट हैं इंडिया में और कितने यूटीज़ हैं, बताइए जल्दी से कमेंट में कितने स्टेट एंड कितने यूटीज़ हैं। तो हमारे इंडिया में 28 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं, ठीक है। तो उसमें से लक्षद्वीप की सबसे लोवेस्ट पॉपुलेशन है, सबसे लोवेस्ट। और अगर हम वैसे स्टेट और यूटी भी मिला लें तो उसमें भी सबसे लक्षद्वीप की कम होगी, नहीं सिक्किम से भी कम है इसकी, ठीक है। तो मतलब मैं इसलिए बोल रहा हूँ ताकि अगर इस तरह से क्वेश्चन बन जाए कि सिक्किम और लक्षद्वीप दोनों ऑप्शन में होंगे तो आंसर लक्षद्वीप होगा फिर। और अगर हाईएस्ट बात करेंगे तो फिर दिल्ली होगा। पॉपुलेशन के टर्म्स में पॉपुलेशन डेंसिटी अभी आगे पढ़ेंगे, दिल्ली टॉप करेगा अपना। अब डिस्ट्रिक्ट भी क्वेश्चन पूछने लगा तो डिस्ट्रिक्ट भी आपको पता होना चाहिए। डिस्ट्रिक्ट अगर बात करें तो थाने जो महाराष्ट्र में पड़ता है आपका, ये हाईएस्ट पॉपुलेशन रखता है। और अगर हम लोवेस्ट की बात करें तो ये दिबांग वैली है। दिबांग जरा बताइए किस नदी का नाम है इन अरुणाचल? देखते हैं कितने लोग बता पाते हैं। हम्म? दिबांग वैली ये है आपका अरुणाचल में पड़ता है डिस्ट्रिक्ट, और ये महाराष्ट्र में। अगर सिटी पूछ ले, वैसे तो नहीं पूछेगा, डिस्ट्रिक्ट में काम चल जाएगा, तो मुंबई है महाराष्ट्र का जिसका कि हाईएस्ट पॉपुलेशन है, ठीक है। सिटी एक बड़ा एडमिनिस्ट्रेटिव डिवीजन होता है as compare to the district. यहाँ तक किसी कोई डाउट तो नहीं है? हाँ, ब्रह्मपुत्रा, ब्रह्मपुत्रा वैसे तो अभी पढ़ाया नहीं, नहीं तो फिर अड़का देते तुम लोग को। वैसे ब्रह्मपुत्रा का नाम नहीं है सर, ब्रह्मपुत्रा का नाम दिहांग है, तभी हम पूछे थे कि आप कितना अलर्ट रहते हैं। और आप में से काफ़ी लोग पी वाई क्यू सीरीज़ भी कर रहे होंगे। पी वाई क्यू सीरीज़ में तो मैं तीन चार बार अभी बता चुका हूँ और फिर तुमने वही मिस्टेक करी, ठीक है, कि दिबांग जो है वो ब्रह्मपुत्रा नहीं है, दिबांग एक सहायक नदी है, ट्रिब्यूटरी है ब्रह्मपुत्रा की। दिहांग नाम है ब्रह्मपुत्रा का इन दी अरुणाचल। जन फिर वो नीचे आएगी तो आ, उसका उसका नाम पड़ जाता है सियांग, then उसका नाम पड़ जाता है, सॉरी पहले सियांग then Dibang, then उसका पड़ जाता है ब्रह्मपुत्रा असम में, ठीक है। खैर आगे बढ़ते हैं। पॉपुलेशन हमने देख लिया, और पता है आपको यूपी की पॉपुलेशन ब्राज़ील से भी ज़्यादा है, ठीक है। वैसे तो फैक्ट पूछेगा नहीं, बस बता रहा हूँ as a fact matter of curiosity कि यूपी की पॉपुलेशन ब्राज़ील से भी ज़्यादा है। अब हम डिस्कस करेंगे ग्रोथ रेट इन पॉपुलेशन की, कितना हम ग्रो कर रहे हैं, कितना वृद्धि है, वृद्धि दर जनसंख्या में, ग्रोथ रेट ऑफ पॉपुलेशन।
अब ग्रोथ रेट की बात करें तो दो पैरामीटर्स में इसको मेजर किया जाता है कि भाई एनुअल कितना है, यानी कि हर साल कितना पॉपुलेशन ग्रो किया, और डेकेडल कितना है। डेकेडल मतलब दशक में, दशक मतलब क्योंकि हम एक दशक यानी दस साल का ही तो CENSUS कैलकुलेट करते हैं। तो यहाँ पे हम इसको देखने वाले हैं कि 2001 से लेके 2011 की अगर हम पॉपुलेशन इन दोनों साल की कंपेयर करें तो कितना ग्रो कर गई। और एनुअल का मतलब है 2001 से लेके 2002, दो से तीन, तीन से चार, चार से पाँच एंड सो ऑन। ठीक है, सारे ऐसे याद करने पड़ेंगे क्या? ना, एवरेज ले लेंगे इसका। तो average annual growth rate in population रहा है, यहाँ पे मैं दूसरे कलर का यूज़ कर देता हूँ, 1.64% ये रहा है annual growth rate in population, यानी कि हर साल वार्षिक वृद्धि दर कितना रहा है जनसंख्या में। डेकेडल की अगर बात करेंगे तो डेकेडल रहा है सेवन, सॉरी सेवनटीन, हाँ ठीक है, सही, सही है, seventeen point six four percent ये रहा है decadal growth rate in, growth rate in population. लेकिन अगर नंबर में पूछ लेगा कि 2001 से 11 के कंपेयर करें तो कितने लोग ऐड हो गए हमारे जनसंख्या में, कितने लोग हमारी पॉपुलेशन में एक्स्ट्रा ऐड हो गए, तो 181 मिलियन। ये नंबर ब्राज़ील की पॉपुलेशन जस्ट थोड़ा सा कम है, तो आप ये मान सकते हैं कि हम पूरा 10 साल में ब्राज़ील जोड़ देते हैं। <laughs> ठीक है, अब क्वेश्चन यहाँ पे ये बनेगा कि किसकी, ठीक है, ग्रोथ रेट यार यहाँ पे चलो हम लोग हम लोगों ने डिस्कस कर लिया पहले ही ग्रोथ रेट इन पॉपुलेशन को, खैर कोई नहीं। तो अब हम यहाँ पे ये डिस्कस कर लेते हैं कि किसकी हाईएस्ट रही, कौन से साल में हाईएस्ट रही, ये सारी चीज़ें हैं। तो सबसे पहली बात तो ये है कि हाईएस्ट अभी मैंने बताया कि 2001 से लेके 11 तक का 17.64% था। अब यहाँ पे मैं वो डेकेड बताने वाला हूँ जहाँ पे सबसे ज़्यादा ग्रोथ रेट रहा था। ये सारी चीज़ें पूछी गई हैं, ठीक है। Highest, highest decadal growth rate in population ये रहा है 1961 से लेके 1971 तक, 1961 से लेके 71 तक सबसे ज़्यादा दशकीय वृद्धि हमने देखी कितनी, 24.8% की। और अगर लोवेस्ट पूछ लेगा कि सबसे लोवेस्ट कब रही, तो लोवेस्ट 1911 से लेके 1921 का जो CENSUS था 1921 को, इसीलिए 1921 को इसीलिए ईयर ऑफ ग्रेट डिवाइड भी बोल देते हैं, ठीक है, विभाजन का साल। क्यों? क्योंकि इस साल तक 1921 तक हम बहुत धीमे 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 ग्रो हो रहे थे, और इसके बाद जो रफ्तार पकड़ी है ना हमने, मतलब इसके बाद हमने ठान लिया कि अब बोल के नहीं दिखाएँगे, करके दिखाएँगे, ठीक है। <laughs> कि अब बोलेंगे नहीं, सेक्स एजुकेशन वगैरह कुछ नहीं, चर्चा नहीं करेंगे इसकी, लेकिन करके दिखाएँगे अब। और करके दिखाया हमने, देखो कितना भयंकर आज नंबर वन पे खड़े हुए हैं। This is what called as कि मतलब करके दिखाओ, बोलो नहीं, ठीक है। Your result will speak louder than your words. तो वो हमने किया। फिर इसके बाद हम कभी रुके नहीं, जम के हमने जो है पॉपुलेशन खींची अपनी, और 1921 को इसीलिए ईयर ऑफ ग्रेट डिवाइड बोलते हैं।
ठीक है? लेकिन चर्चा करने से डरते हैं। और हो सकता है कि अगर आप अभी देख रहे हो, है ना, फ़ोन वगैरह में तो चार पाँच लोग जो आस पास बैठे हो सकते हैं, उन्होंने देख भी लिया आपको, अरे ये कैसी बात हो रही है। लेकिन एक्चुअल में रियलिटी यही है कि जब तक वो नॉलेज नहीं होगी तब तक पॉपुलेशन जो है कंट्रोल में नहीं आ सकती है, है कि नहीं? बात तो यही है। चलिए खैर, और उसका दारोमदार आप पे है, वो आप ये करेंगे, पॉपुलेशन को लिमिट करेंगे कि नहीं करेंगे, वो आप पे डिसाइड होता है, ठीक है। तो ग्रोथ रेट हमने डिस्कस कर लिया कि ग्रोथ रेट एनुअल कितना था, डेकेडल कितना था, हाईएस्ट कब था, लोएस्ट कब था। अब हम ये देखने वाले हैं कि चलो एक ये चीज़ भी डिस्कस कर ही लेते हैं यहाँ पे कि मेल का कितना रहा और फीमेल का कितना रहा। ये थोड़ा सा हल्का सा डीप डेटा हो जाएगा, ठीक है। हमेशा ध्यान रखना, जो मेन डेटा जहाँ जहाँ मैं बोलूँगा थोड़ा सा डीप डेटा है तो उसको बाद में सेकेंडरी, बाद में प्राथमिकता देंगे। पहले तो प्राइमरी चीज़ आप पढ़ेंगे, जैसे कि यहाँ पे मैंने बोला कि हाईएस्ट पॉपुलेशन यूपी की है, जब तक आपको यही याद नहीं हो रहा यूपी की है तब तक आप आगे मत बढ़िए, पहले ये फोकस करिए, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम बात करें मेल का कितना रहा तो 17.19 परसेंट एंड फीमेल की अगर बात करें तो 18.12 परसेंट जो है पॉपुलेशन का डिकेडल ग्रोथ रेट रहा मेल एंड फीमेल पे। अब फिर से हम वही पूरा चार्ट ड्रॉ करेंगे, highest, lowest, state, UT and district. Highest, lowest, state यहाँ पे लिख देता हूँ मैं, यहाँ पे यूटी और यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट, यानी कि सबसे ज़्यादा डेकेडल ग्रोथ रेट 2001 से लेके 11, क्योंकि हम 2011 का CENSUS पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो कहाँ पे रहा? स्टेट की अगर बात करें मेघालय में रहा, ठीक है, मेघालय में कितना, ये डेटा मत याद करना, देख लो बस इसको, याद मत करना, ठीक है। 27.8 परसेंट, थोड़ा सा देख लेना अगर कभी पूछ लिया तो। यूटी की अगर बात करें तो that is Dadra Nagar Haveli, ठीक है, दादरा नगर हवेली, यानी हवेली में जो है, समझ रहे हो ना, ठीक है, तो ऐसे याद कर सकते हैं कि हवेली में किस लिए बुलाया जाता है, इसीलिए तो ताकि पॉपुलेशन बढ़ सके। तो दादरा नगर हवेली के आप देखें तो मेघालय से भी ज़्यादा है, तो दोनों ऑप्शन में हुए तो दादरा नगर हवेली, हवेली का कोई <laughs> जोड़ है, कोई जोड़ नहीं है, ठीक है। बादल वहाँ पे मेघ, मेघालय में क्या होता है, यहाँ पे मेघ आते हैं, गारो खासी जयंतिया हिल्स है, खासी हिल्स पे मौसिनराम पड़ता है, वहाँ पे सबसे ज़्यादा बारिश होती है। मेघ क्या करते हैं, मौसम बनाते हैं वहाँ पे जाके, और जब मौसम बनता है, ठीक है, तो माहौल बनता है, लेकिन हवेली जैसा माहौल थोड़ी ना बन पाएगा, है कि नहीं। लोएस्ट की अगर बात करें तो इसमें सिर्फ आपको स्टेट ही पढ़ना है, यूटी पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। नागालैंड, ये इसलिए इंपॉर्टेंट है because यहाँ पे नेगेटिव ग्रोथ रेट देखा गया, जैसे कि 1911 से 21 में भी नेगेटिव ग्रोथ रेट हमने देखा था। नेगेटिव कितना, नेगेटिव 0.31 परसेंट का नेगेटिव ग्रोथ रेट देखा था हमने। ग्रोथ का एक तरह से डाउनफॉल मारा हमने, और इसका रीज़न ये था कि फेमाइन आ गया था एक्चुअल में, इसलिए मतलब ये वो हुआ था, पॉपुलेशन कम हुआ था, ठीक है। नागालैंड में minus zero point four seven percent. अगर पूछ ले कि भाई सेकंड स्टेट इसके बाद कौन सा आता है, इसके बाद है केरल। यूटीज में याद करने की ज़रूरत नहीं है। अब यहाँ पे देख लेते हैं डिस्ट्रिक्ट जहाँ पे हाईएस्ट डिजिटल ग्रोथ रेट रहा पॉपुलेशन, कुरुंग कुमे, कुरुंग कुमे ये है आपकी अरुणाचल की एक डिस्ट्रिक्ट जहाँ पे हाईएस्ट डिजिटल ग्रोथ रेट रहा पॉपुलेशन। पता है कितना? One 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 point zero one percent, लेकिन इतना आप पॉइंट मत लिखो, बस इतना ही लिख लो, वन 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 परसेंट, ठीक है। कुरुंग कुमे, यहाँ पे कुमे कुमे ही हो रहा है सब। फिर अगर बात करें <laughs> सबसे लोएस्ट, तो एल से लोएस्ट, एस से लॉन्ग लेंग। ध्यान रखना, पहले तुम्हारा काम है स्टेट याद करना, then UT, और सबसे आखिर में तुम्हारा काम है डिस्ट्रिक्ट। जब तक स्टेट यूटी याद ना हो तब तक डिस्ट्रिक्ट पे मत जाना, ठीक है, जब तक स्टेट एंड यूटी अच्छे से याद ना हो जाए। अब यहाँ पे डाउट पूछना तो गलत हो गया, यहाँ पे क्या ही डाउट होगा, है ना, ये सब डेटा फैक्ट है, आपको याद करना है। अब यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे पॉपुलेशन, लेकिन ज़ीरो से सिक्स ईयर्स, ये अलग से कैटेगरी, ये अलग कैटेगरी है, ज़ीरो से सिक्स ईयर्स वाला। इनको बोलते, अब ये ज़ीरो टू सिक्स ईयर्स तुम्हें याद आ रहा है कुछ इससे? क्या याद आ रहा है? मुझे तो आर्टिकल नंबर फोर्टी फाइव याद आ रहा है। क्यों? क्योंकि आर्टिकल 45 में पहले राइट टू एजुकेशन था कि जो 6 से 14 साल तक के बच्चे उनको एजुकेशन दो, लेकिन फिर किस अमेंडमेंट ने आर्टिकल 45 का सब्जेक्ट मैटर चेंज करके ये बोला कि जो अर्ली चाइल्डहुड केयर है वो देना है स्टेट को, तो ये बोला था एटी सिक्स्थ अमेंडमेंट ऑफ 2002 ने सब्जेक्ट मैटर चेंज किया था। तो इसी को बोलते हैं अर्ली चाइल्डहुड केयर। जो ज़ीरो टू सिक्स ईयर्स के बच्चे हैं उनको केयर देने को बोलते हैं अर्ली चाइल्डहुड केयर। अब यहाँ पे अगर हम पॉपुलेशन की बात करें तो टोटल नंबर कितना है, तो टोटल नंबर है ये 158.8 मिलियन, जो कि टोटल पॉपुलेशन का 13.1% है। 13.1% ऑफ टोटल पॉपुलेशन, यानी कि पूरी जनसंख्या का ये 13.1% है। क्लियर? और अगर इसको हम 2001 से कंपेयर कभी पूछे कि 2001 के कंपैरिजन में क्या बढ़ा या घटा, तो ध्यान रखना ये घटा है population, minus three point zero eight percent, ठीक है, डिक्रीज कंपेयर टू 2011 का जो डेटा हुआ था, टू थाउजेंड, सॉरी, 2001 का जो CENSUS हुआ था उसके कंपैरिजन में। अब यहाँ से अगर आपसे पूछे हाईएस्ट एंड लोएस्ट, तो यहाँ पे सब कुछ याद करने की जरूरत नहीं है, जैसे यहाँ पे देखा ये हाईएस्ट किस स्टेट में, यूटी और ये सब ना, बस हाईएस्ट यहाँ पे देख लो कि कौन सा किस स्टेट में सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन है, ज़ीरो टू सिक्स ईयर्स के जो बच्चे हैं ये बिहार में है, ठीक है। नंबर तो I think कुछ 18.6 मिलियन है, लेकिन वो याद करने की ज़रूरत नहीं है आपको। और यहाँ पे हम बात कर लेते हैं, बिहार हो गया, डिस्ट्रिक्ट की बात कर लेते हैं because district पे एक बार क्वेश्चन बन चुका है, that is, चलो यहाँ पे हाईएस्ट एंड लोएस्ट दोनों ही करवा देता हूँ मैं, हाईएस्ट एंड लोएस्ट। तो हाईएस्ट की अगर बात करें तो कुपवाड़ा, कुपवाड़ा कहाँ पे पड़ता है सभी को पता है, जम्मू एंड कश्मीर में। एंड लोएस्ट की अगर बात करें तो ये है कोलकाता में, के से दोनों स्टार्ट होते हैं, ठीक है, कोलकाता में सबसे लोएस्ट है अगर हम डिस्ट्रिक्ट की बात करें। ऑलराइट, अब हम आते हैं यहाँ पे जेंडर कॉम्पोजिशन देखते हैं, ठीक है। जेंडर कॉम्पोजिशन हेडिंग है क्या? हाँ है, जेंडर कॉम्पोजिशन, यानी कि जेंडर कॉम्पोजिशन तो थोड़ा सा हमने देख लिया था, मेल पॉपुलेशन कितनी थी, because मैंने अभी आपको बताया था थोड़ी देर पहले कि 1.21 बिलियन पॉपुलेशन है इंडिया की, यानी 1210 मिलियन, और उसमें से मेल का भी मैंने बताया था, अ, 623 और फीमेल का बताया था 585 मिलियन। तो वही उसके बारे में थोड़ा सा भी यहाँ पे देखने वाले हैं कि वो कितना मतलब परसेंटेज है टोटल पॉपुलेशन का और कितना क्या सेक्स रेशियो है, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं फिर से वही सेम चीज़ लिख देता हूँ जो मैंने पहले लिखी थी, मेल। और अभी हम लोग क्वेश्चंस भी करेंगे, मैं आपको बता दूँ, ठीक है, ताकि हम लोग को जो हम लोग यहाँ पे करेंगे एक टाइम पे एक एकदम से याद नहीं हो जाएगा, ठीक है, इन वन गो याद नहीं हो जाएगा, आपको मल्टीपल रिविजन करने पड़ेंगे। पहला रिविजन तो हम लोग क्वेश्चंस के थ्रू ही करेंगे, और मैं कोशिश करूँगा कि इस पे बेस्ड ही पूरा आपका एक क्विज भी मैं डलवा दूँ परमार अकेडमी एप्लीकेशन पे, ठीक है। तो वहाँ पे भी आप इसको जाके फिर अटेम्प्ट कर सकते हैं कभी भी रिविजन पर्पज़ से, ठीक है। और काफ़ी सारे स्टूडेंट्स जैसे ये बोलते हैं कि, अ, जी के का जैसे सर आपने पढ़ाया, जैसे जो हम लोग का बैच वगैरह भी चल, चल रहा है, तो जैसे आपने पढ़ाया तो भूल जाते हैं, ठीक है, एक महीने बाद, ठीक है, दो हफ्ते बाद ऐसे भूल जाते हैं पीछे का। तो, अ, जो भी क्विज़ रहती हैं एप्लीकेशन पे मैं उसका री अटैम्प्ट खुलवा दूंगा। तो जब भी आपको रिवाइज़ करना रह, रहा करे तो उसमें री अटैम्प्ट कर लिया करो आप। तो री अटैम्प्ट से क्विज़ क्या होगा, आपको सारी चीज़ें फिर से वो रिवाइज़ हो जाएंगी, क्योंकि एटलीस्ट चालीस पच-, पचास क्वेश्चंस का तो एक हर वीक का टेस्ट होता ही है। तो उससे क्या है कि आपकी सारी चीज़ें जो है रिवाइज़ हो जाएंगी। ऑलराइट, तो मेल का मैंने आपको क्या बताया था, सिक्स ट्वेंटी थ्री, ठीक है, सिक्स, सिक्स ट्वेंटी थ्री पूरा ही हट गया। चलो, तो मेल का मैंने आपको कितना बताया था, सिक्स ट्वेंटी, ये क्या हो रहा है, दो की जगह तीन क्यों लिख रहा है, six twenty three point seven million. और फीमेल की अगर बात करें तो टोटल पॉपुलेशन कितना मैंने बताया था, five eighty five point five million. अब टोटल पॉपुलेशन का अगर हम काउंट करें कि टोटल पॉपुलेशन का ये कितना परसेंटेज है, तो ये है आपका fifty one point five four percent. And अगर फीमेल की बात करें तो forty eight point four six percent है ये टोटल पॉपुलेशन की अगर मैं बात करूं, ठीक है। अब यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे सेक्स रेशियो को। अभी सेक्स रेशियो क्या होता है, ध्यान से इसको सुनना, खासकर जो हमारे यहाँ पे मेल फ्रेंड्स हैं, क्यों अभी तुम्हें समझ में आएगा। सेक्स रेशियो का मतलब ये होता है कि हजार फीमेल्स पे, सॉरी हजार not females पे, हजार मेल्स पे, यानी हजार लड़कों के लिए कितनी फीमेल्स हैं, यानी हजार लड़कों के लिए कितनी लड़कियां हैं, सिंपल पे कितनी फीमेल्स हैं, ये होता है सेक्स रेशियो। सेक्स रेशियो आपको पता है कितना है अभी? 2011 की मैं बात कर रहा हूँ, 2011 का से-, सेक्स रेशियो है 943, 943। 2001 में कितना था ये? ये था 933, 933।
इसका मतलब समझे दया? <laughs> तो समझा? तो नहीं समझा। इसका मतलब पता है क्या है? इसका मतलब ये है कि आप में से सत्तावन लोग, समझ रहे हैं ना, सिंगल ही। <laughs> तो इसीलिए आप इन सत्तावन में ना हो तो आपको सरकारी नौकरी लेनी पड़ेगी, ठीक है। ये वो सत्तावन लोग हैं जिनकी सरकारी नौकरी नहीं लगती। <laughs> ठीक है, तो सर बाकी लड़कियों को तो कोई टेंशन नहीं, लेकिन अभी जैसा कि मैंने कई सारे डेटा देखे तो उसमें 2000 अगर जो अभी CENSUS होगा 2024 में, तो उसमें I think हज़ार मेल्स पे ज़्यादा फीमेल्स निकल रही हैं, ज़्यादा फीमेल्स। तो फिर ये शायद चीज़ें उलट हो जाएँ, हो सकता है फिर लड़कियों को जो है कॉम्पीट करना पड़े। तो खैर वो देख लीजिएगा जब CENSUS है, लेकिन अभी के पुराने CENSUS के अकॉर्डिंग तो वही लड़कों को मेहनत करने की ज़रूरत है, ठीक है। 57 का सिंगल ही सब मामला रहने वाला है। तो खैर अभी आते हैं सेक्स रेशियो, हाईएस्ट लोवेस्ट, ये सब देख लेते हैं, ठीक है। हम्म, अब आगे तो लिटरेसी रेट वाला बना हुआ है, तो चलो यहीं पे मैं बना देता हूँ हाईएस्ट लोवेस्ट, ठीक है। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ स्टेट, यहाँ पे यूटी और यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट। थोड़ा सा कम स्पेस है, मैनेज कर लेना। स्टेट की अगर बात करें तो सबसे ज़्यादा सेक्स रेशियो है केरला का, ठीक है, 1084। इसका मतलब पता है दया? इसका मतलब ये है कि हज़ार मेल्स पे 1084 फीमेल्स हैं। हम्म, जा सक जा तो सकते हो, तुम्हारे मन में इच्छाएं उठेंगी कि हम केरल चले जाएं, लेकिन मैं तुम्हें बता दूं केरल में लिटरेसी रेट भी बहुत अच्छा खासा है, ठीक है। <laughs> तो तुम्हें पढ़ा लिखा होना, तो बिना पढ़े लिखे से ऐसे कौन शादी कर लेगा, है ना, अगर वहाँ पे पढ़े लिखी लड़कियाँ तो। लोवेस्ट की अगर बात करें तो हरियाणा का है, हरियाणा का कितना है, 879, ठीक है, आठ सौ उन्यासी। मतलब देखो इसको ऐसे याद कर सकते हो कि जैसे केरल में भी हम पढ़ेंगे और लिटरेसी रेट हमारा अगला ही है साक्षरता दर, तो यहाँ पे साक्षरता दर बहुत ज़्यादा है, जहाँ ज़्यादा कम फीमेल का मतलब क्या है कि मतलब अभी तो उतना नहीं है, लेकिन पहले ऐसा होता था, मैंने फिजिक्स की क्लास में बताया था वो अल्ट्रासाउंड वाली टेक्निक में कि भाई अच्छा लड़का है कि लड़की है, जो वो में जो मतलब जो बच्चा है तो कैसा है चाइल्ड है, तो मेल है फीमेल है, तो फीमेल होता तो पहले ही जो उसको हम भ्रूण हत्या बोलते हैं तो वो होता था, और ख़ासकर मतलब अनफॉर्चुनेटली हरियाणा में ज़्यादा होता था, तो इसीलिए हरियाणा आप ऐसे समझ सकते हो, जो कि अभी पूरी तरह से कानूनन अपराध है, जो कि नहीं होना चाहिए, बिल्कुल नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो वो अब अपराध बना दिया जा चुका है, तो इसी वजह से हो सकता है कि हरियाणा का काफ़ी अच्छा सेक्स रेशियो निकल के आए, जो हमारा लेटेस्ट CENSUS हो। यूटी की अगर बात करें तो यूटी में है पुडुचेरी, ठीक है। यूटी में अगर बात करें that is Puducherry and 1037 यहाँ का सेक्स रेशियो है। यूटी में अगर लोवेस्ट बात करें तो दमन एंड दीव, ऐसे याद कर सकते हो कि यहाँ पे लड़कियों का दमन होता है, ठीक है, ऐसे करके मतलब याद करने के पर्पज से, ठीक है, 618। एंड अगर डिस्ट्रिक्ट की बात करें तो डिस्ट्रिक्ट होगी माहे। माहे कहाँ पे? माहे पुडुचेरी में ही पड़ता ही है। वैसे इसका होता तो 1176 है, लेकिन उसको मत याद करो, मैं यहाँ पे मैं लिखवा नहीं रहा हूँ। अगर तुम्हारी लिखने की इच्छा है नोट्स में तो लिख लो 1176, यहाँ पे मैं लिख नहीं रहा हूँ because वो याद करने की ज़रूरत नहीं है आपको, ठीक है। और लोवेस्ट अगर बात करें तो दमन में, दमन मतलब एक डिस्ट्रिक्ट है दमन एंड दीव यूटी, जो कि दादरा नगर हवेली के साथ अभी मर्ज हो चुकी है in the year two thousand twenty, ठीक है। तो दमन की अगर बात करें तो इसका भी याद करने की ज़रूरत नहीं है, वैसे तो रफली फाइव थर्टी के समथिंग है कुछ, ठीक है, फाइव थर्टी थ्री। चलो तो अभी आते हैं लिटरेसी रेट पे। पहले ये बता दो यार, यहाँ तक किसी को डाउट तो नहीं है कुछ, किसी की समस्या वगैरह मैं चेक कर लेता हूँ, वॉइस सारी चीज़ें, कुछ ऐसा तो नहीं क्लियर? ओके, दमन एंड दीव बिल्कुल, क्योंकि दमन छोटी जगह है। आज ईयरफोन कंपलसरी क्या हो गया आज? अच्छा अच्छा, आज ईयरफोन कंपलसरी, देखो इतने में हो गया कि नहीं? थोड़ा सा मतलब सेक्स रेशियो में वो क्या आ गया, इतने में ईयरफोन कंपलसरी, यही तो दिक्कत है, यही तो दिक्कत है। और यहाँ पर लिटरेसी रेट तो नहीं होना चाहिए, रुको एक सेकंड रुकना, बच्चों का सेक्स रेशियो तो देखा ही नहीं, ये भी क्वेश्चन पूछता है आपसे एग्जाम में, ठीक है, तो उनका भी देख लेते हैं। माहे इन which state? माहा नहीं, वो माहे है, माहे बताया तो पुडुचेरी, ऐसे ही एरो किस लिए बनाया है? जब मैं ज्योग्राफी पढ़ाऊंगा तो हम बताऊंगा पुडुचेरी में माहे आता है, यनम आता है, कराईकाल आता है, ये पुडु और पुडुचेरी खुद आता है, डिफरेंट तीन राज्यों में फैला हुआ है, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु और केरल में पुडुचेरी, ठीक है, ये ज्योग्राफी हम लोग पढ़ेंगे। चलो तो अब आते हैं चाइल्ड सेक्स रेशियो, यहाँ पे देखते हैं थोड़ा सा। चाइल्ड सेक्स रेशियो जब मैं बोलता हूँ तो मैं किसकी बात कर रहा हूँ, किस एज ग्रुप की बात कर रहा हूँ? मैं बात कर रहा हूँ ज़ीरो टू सिक्स ईयर्स का जो एज ग्रुप है उसकी बात कर रहा हूँ यहाँ पे मैं। और यहाँ पे ठीक है, मैंने 2001 का बता दिया था। यहाँ पे अगर हम 2000, अब 2001 का मैं क्यों लिख रहा हूँ, because पूछता ही है, ठीक है, क्योंकि 2011 से जो पुराना CENSUS हुआ था वो 2001 का ही हुआ था, तो 927, 927 था। अभी अगर हम बात करें 2011 में तो ये है 919, 919। अब पता है एक बार एसएससी ने अभी पूछा था, एक एग्जाम मैंने देखा था 919 और एक एग्जाम में 914। तो एक्चुअल में एक पहले प्रोविजनल CENSUS पब्लिश होता है, प्रोविजनल मतलब ये फाइनल नहीं होता है, तो उसमें 914 उस डेटा में, उस पीडीएफ को मैंने देखा था तो उसमें 914 ही लिखा हुआ था, तो इसलिए जो है एसएससी ने हो सकता है प्रोविजनल वाला वहाँ पर रख दिया ऑप्शन में। तो अगर 919 ना ऑप्शन में तो 914 वाला होगा फिर, क्योंकि वो प्रोविजनल वाली जो CENSUS थी उसमें था, राइट। अभी यहाँ पे देख लेते हैं लार्जेस्ट और स्मॉलेस्ट, ठीक है, यहाँ यहीं पे लिख देते हैं, क्यों फालतू में, चलो तो यहीं पे लिख देता हूँ मैं लार्जेस्ट स्मॉलेस्ट, ठीक है, and state, UT and district. Talking about the state, ये largest child sex ratio Mizoram में, स्मॉलेस्ट हरियाणा में। वहाँ पे क्या था स्टेट में, मतलब ओवरऑल यहाँ पे केरल था, यहाँ पे हरियाणा था, हरियाणा यहाँ पे भी टॉप कर रहा है, ठीक है। यूटी में यहाँ पे आपको देखने की जरूरत नहीं है, डिस्ट्रिक्ट यहाँ पे देख लो, यूटी में पूछेगा भी नहीं, लाहौल एंड स्पीति, ठीक है, लाहौल एंड स्पीति कहाँ पड़ता है बताइए जल्दी से, लाहौल एंड स्पीति। और लोवेस्ट स्मॉलेस्ट अगर बात करें तो झज्जर हरियाणा, ठीक है, झज्जर जो आपका हरियाणा का एक डिस्ट्रिक्ट है, वहाँ का ये लोवेस्ट चाइल्ड सेक्स रेशियो है।
और, और क्या यहाँ पे क्वेश्चन कुछ बन सकता है क्या सेक्स रेशियो से? हम्म, नहीं और तो नहीं बनेगा, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। और ये लाहौल एंड स्पीति नोट कर लेना, ये आपका हिमाचल प्रदेश पे, ठीक है, लाहौल एंड स्पीति। एंड चलिए ठीक, आगे बढ़ते हैं अभी लिटरेसी रेट पे। साक्षरता दर इसको हिंदी में बोलते हैं। साक्षरता दर का मतलब क्या होता है? जैसे कि सेक्स रेशियो का मतलब होता है कि हज़ार लड़कों के लिए कितनी लड़कियां हैं, मतलब हज़ार मेल्स पे, हाँ, मेल्स पे कितनी फीमेल्स हैं, ठीक है। लिटरेसी रेट साक्षरता दर की अगर बात करें तो इसका मतलब ये है कि वो लोग या फिर हाँ वो लोग ही बोल सकते हैं who are aged above six या फिर एज्ड सेवन एंड अबव बोल लो या फिर aged above six. Aged above six का मत, सिक्स का मतलब है सेवन एंड अबव, ध्यान रखना, कंफ्यूज मत होना, सात या उससे ऊपर। यही तो है क्या, twenty one A, article number twenty one A, right to education, जो छः से चौदह साल तक के बच्चों की एजुकेशन की बात करते हैं, तो सेवन एंड अबव को हम लिटरेसी। अब इसका कोई ऊपर लिमिटेशन नहीं है, पचास साल, साठ साल, सत्तर साल, अस्सी साल, नब्बे साल, कोई अपर लिमिटेशन नहीं है। ये मिनिमम लिमिटेशन पता होनी चाहिए सात साल, जो कि रीड कर सकता है, पढ़ सकता है और लिख सकता है, राइट कर सकता है इन एनी, और एक तरह की अंडरस्टैंडिंग, रीड राइट और अंडरस्टैंडिंग रखे किसमें, अंडरस्टैंडिंग रखे किसी भी, understanding in any of the twenty two languages, बाईस भाषाएं किसमें दी हुई हैं, कौन सी अनुसूची है, कौन सी शेड्यूल है, जल्दी से बताइए कौन से शेड्यूल में ट्वेंटी टू लैंग्वेजेस दी हुई हैं, तो एट्थ शेड्यूल में, ठीक है। और आप जल्दी से ये भी बताइए क्योंकि पॉलिटी पढ़ चुके हैं कि ऑफिशियल लैंग्वेजेस जो है हमारी वो किस particular part of the Indian constitution में दी हुई हैं, कौन से आर्टिकल में ये लिखा हुआ है कि पार्लियामेंट में इंग्लिश, सॉरी हिंदी और इंग्लिश का यूज़ किया जाएगा, पंद्रह साल बाद और इंग्लिश को डिलीट कर दिया जाएगा, लेकिन अभी भी वो चीज़ चल रही है। तो ऑफिशियल लैंग्वेजेस हमारी हैं पार्ट नंबर सेवनटीन, भाग नंबर सत्रह में, आर्टिकल वन ट्वेंटी है जो, अ, लैंग्वेज इन पार्लियामेंट की बात करता है। तो आठवीं अनुसूची जिसमें कि ओरिजिनली यानी twenty six November nineteen forty nine, the date on which we adopted the constitution, fourteen languages थी, अभी ट्वेंटी टू है। तो इसमें बेसिक अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए, इसको बोलते हैं लिटरेसी रेट। लिटरेसी रेट की अगर हम चर्चा करें तो लिटरेसी रेट कितना क्या है, मतलब कि टोटल ओवरऑल कितना है और मेल फीमेल का कितना है, वो हमें पढ़ना है, ठीक है। तो यहाँ पे ओवरऑल सबसे पहले मैं बात कर लेता हूँ, तो seventy four point zero four percent है अकॉर्डिंग टू दो हज़ार ग्यारह का CENSUS. लेकिन अगर मैं दो हज़ार एक का CENSUS ले लूँ तो sixty four point eight three percent. Comment में आप बताएंगे कि कितने परसेंट का इंक्रीज यहाँ पे हमें देखने को मिला, because इस ऐसे भी क्वेश्चन बन जाते हैं। तो ये जो सेवेंटी फोर यहाँ पे लिख देता हूँ मैं, टू थाउजेंड इलेवन के CENSUS की बात कर रहा हूँ। अब यहाँ पे मैं बाइफर्केशन करूँगा कुछ इस तरह से कि मेल की कितनी लिटरेसी रेट है एंड फीमेल की कितने, कितनी लिटरेसी रेट है। तो मेल की है eighty two point one four percent, female की है sixty five point four six percent.
अब ये पॉइंट के बाद भी थोड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है, जो इंपॉर्टेंट ये डेटा लिटरेसी रेट वगैरह, क्यों? क्योंकि ऐसे पूछे हैं एसएससी ने कि एकदम ही प्रिसाइज अगर आपको नहीं पता है तो फिर वो आपसे नहीं हो पाएगा। ऐसे कई और कई बार ऐसा हुआ कि अगर आपको रफ भी फिगर पता है तो भी हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे इंक्रीज अगर हम देखें 64.83 से 74 पॉइंट कितना हुआ, रफली नाइन पॉइंट टू परसेंट होगा ना, ठीक है। इंक्रीज ऑफ 9.2% ही होगा ना, ठीक। तो अभी आते हैं कि हाँ, एक क्वेश्चन इसने ये पूछा भी, रिसेंट एग्जाम ये हुआ था कि डिफरेंस बता दो। ये क्वेश्चन पूछा है इसने कि मेल और फीमेल में डिफरेंस, लिटरेसी रेट में डिफरेंस कितना है, तो आप इनको सब्ट्रैक्ट करिए, ठीक है। तो 65.46 यहाँ पे लिखेंगे तो कितना आएगा, 8, और ये यानी कि ये आएगा रफली 16.68%, ठीक है। ये लिटरेसी रेट का डिफरेंस आएगा जो पूछा है, ठीक है। और ये भी क्वेश्चन पूछा था कि कौन सा स्टेट है, state with highest, state with highest difference, with highest difference in literacy rate, highest difference किसमें, highest difference in male and in male and female का जो लिटरेसी रेट होता है उसमें सबसे ज़्यादा अंतर। और ये क्वेश्चन तो I think अभी सीजीएल मेंस में ही पूछा इसने, और ये है राजस्थान में। और ये पता है आपको एसएससी जीडी में इससे पहले पूछा था। तो इस तरह का जो मिसकंसेप्शन होता है आपके दिमाग में कि जीडी का क्वेश्चन, एमटीएस क्वेश्चन सीजीएल में नहीं आएगा, तो देख सकते हैं सीजीएल छोड़ो, सीजीएल के मेंस में आया है जीडी, एसएससी जीडी का क्वेश्चन, ठीक है। तो अभी आप लोग एसएससी जीडी एग्जाम जल्दी होने वाला है, तो सारे कुछ क्वेश्चंस उसके भी हम लोग प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है। हाईएस्ट की बात कर लेते हैं, लोएस्ट की बात कर लेते हैं। स्टेट वही सेम हमारा फॉर्मेट रहेगा, स्टेट, यूटी एंड डिस्ट्रिक्ट की हम तीनों की बात करेंगे। तो के, अ, यहाँ पे केरल टॉप पे रहेगा, ठीक है, विद 94% एग्जैक्ट अगर बात करें तो रफली 93.9% लिटरेसी रेट है। और लोवेस्ट की बात करेंगे तो बिहार यहाँ पे आंसर होगा 61.8% लिटरेसी रेट के साथ ये, ठीक है। Then talking about the UT यानी यूनियन टेरिटरी कौन सी जहाँ पे सबसे ज़्यादा लिटरेसी रेट है, लक्षद्वीप है ये आपका, रफली यहाँ पे 91.85% लिटरेसी रेट है। और लोवेस्ट अगर बात करें तो ये है दादरा नगर हवेली, ठीक है, दादरा नगर एंड हवेली, दादरा नगर हवेली, ठीक है, क्योंकि ये पहले दमन और दीव के साथ मर्ज नहीं हुआ था। तो इसको ऐसे याद कर सकते हो कि दादरा नगर हवेली ने जब ये देखा कि हमारा को पार्टनर, को फाउंडर <laughs> दमन और दीव टॉप कर रहा है लोवेस्ट सेक्स रेशियो में, तो हम भी किसी लोवेस्ट में टॉप करेंगे, तो बोलता है ठीक है हम लिटरेसी रेट में टॉप कर लेते हैं। तो दमन, लड़कियों का दमन होता है दमन और दीव में, और लोवेस्ट मतलब लिटरेसी रेट में दादरा नगर हवेली हो जाएगा, ठीक है। हवेली में जब समझ रहे हो तो उसे पढ़ाई लिखाई कहाँ, पढ़ाई लिखाई यहाँ थोड़ी ना होती है हवेली में तो। हम्म, डिस्ट्रिक्ट में अगर बात करें तो सेरछिप, ठीक है, डिस्ट्रिक्ट गुस्सा हो जाएगा ना कि सबके लिए अलग कलर और हमारे लिए <laughs> सरछिप, ठीक है। तो सरछिप ये कहाँ पड़ती है डिस्ट्रिक्ट? सरछिप पड़ती है मिजोरम में। मिजोरम की एक डिस्ट्रिक्ट है और ये सबसे ज़्यादा अगर बोलूँ कि आ, सबसे ज़्यादा जो अभी मैंने डिस्ट्रिक्ट वाले डेटा बताया या बताऊंगा आगे, उसमें सबसे इंपॉर्टेंट डिस्ट्रिक्ट में अगर आपको कुछ याद रखना है तो ये याद रखिए, सरछिप मिजोरम में, ठीक है। सबसे हाईएस्ट लिटरेसी रेट, परसेंटेज याद करने की जरूरत नहीं है। अली राजपुर, अली राजपुर ये सबसे लोवेस्ट में आता है और ये कहाँ पे है? ये मध्य प्रदेश की एक डिस्ट्रिक्ट है, ठीक है। अब आएंगे पॉपुलेशन डेंसिटी, जनसंख्या घनत्व। ये क्या होता है? जैसे कि हमने लिटरेसी रेट समझा, हमने सेक्स रेशियो समझा, वैसे पॉपुलेशन डेंसिटी का मतलब होता है कि पर स्क्वायर किलोमीटर कितने लोग रह रहे हैं, पर स्क्वायर किलोमीटर कितने लोग। इसका मतलब क्या होता है पर स्क्वायर किलोमीटर? ये किलोमीटर, ये किलोमीटर, ये किलोमीटर, ये किलोमीटर का स्क्वायर बन गया हमारा, ठीक है, with the area one square kilometre, है कि नहीं? तो ये वन स्क्वायर किलोमीटर यानी कि एक किलोमीटर के दायरे में चारों तरफ कितने लोग रह रहे हैं उसको हम जनसंख्या घनत्व बोलते हैं, पॉपुलेशन डेंसिटी बोलते हैं। तो अगर हम 2011 का पॉपुलेशन डेंसिटी देखें, 2011 का, तो ये रहा है, यहाँ पे जगह है कि नहीं, हाँ है। 2011 की अगर बात करें तो 382 पर्सन्स पर स्क्वायर किलोमीटर रह रहे हैं एवरेज इंडिया का पूरा कैलकुलेट करें। बाकी तो भैया रीजनल, रीजनल जो डिस्ट्रीब्यूशन है, जो स्पेशल डिस्ट्रीब्यूशन है, बहुत बहुत ख़राब है। यहाँ पे अगर आप देखेंगे, अगर आप मैप देखें ना, तो भर भर के यहाँ पे ये नॉर्थर्न इंडियन जो प्लेन्स हैं, यहाँ पे भर भर के पॉपुलेशन मिलती है डेंसिटी, और यहाँ पे कम है, तो बहुत ही अनईक्वल डिस्ट्रीब्यूशन है पॉपुलेशन का इंडिया में। उसका रीज़न भी है, उसके कई सारे रीज़न है। दो प्राइमरी, प्राइमरी रीजंस मुझे लगते हैं। एक तो जोग्राफिकल रीजन है, रीज़न है, और दूसरा थोड़ा सा लिटरेसी से रिलेटेड है। अब यहाँ पे हमें पता है फर्टाइल प्लेन्स हैं, ग्रीन रेवोल्यूशन यहाँ मेनली हुआ, फर्टाइल प्लेन्स हैं, गंगा यमुना और इतनी सारी रिवर्स है, गंगा और उसकी ट्रिब्यूटरीज। तो भाई जहाँ फर्टाइल और प्लेन लैंड होती है तो वहाँ रहना आसान होता है, क्योंकि रिवर्स आ रही हैं तो खेती करना आसान होता है। यहाँ पे पठार है तो रहना थोड़ा उतना आसान नहीं होता, फर्टाइल प्लेन्स नहीं है यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे जो नदियाँ आ रही हैं उनका सोर्स मतलब ग्लेशियर से हमेशा फ्लो होती रहती है, ज्योग्राफी में हम लोग पढ़ चुके हैं और जो अभी वाला बैच वाले वो आगे पढ़ेंगे। यहाँ पे क्या है, एफीमेरल रिवर्स हैं, यहाँ पे पेरेनियल रिवर्स हैं। पेरेनियल का मतलब होता है जहाँ पे जिसमें कि ईयर लॉन्ग वाटर देखने को मिलता है, because उनका सोर्स ग्लेशियर यानी कि हिमनद होता है। यहाँ पे इनका जो मेन सोर्स होता है वो सिर्फ मानसून ही होता है, तो इसकी वजह से एफीमेरल होती है, हमेशा पानी रहता है। और दूसरा भाई अभी हम देखे भी हैं कि लिटरेसी रेट सबसे हाईएस्ट कहाँ पे, केरल में है, लोवेस्ट कहाँ पे, बिहार में। तो मतलब नॉर्दर्न इंडिया में लोअर लिटरेसी रेट है और सदर्न इंडिया में हाइयर। तो जहाँ पे हायर लिटरेसी रेट होता है, और इसी वजह से हमने देखा था कि साउथ इंडियन स्टेट ने प्रोटेस्ट किया था डिलिमिटेशन कॉन्स्टिट्यूएंसी को लेकर आर्टिकल एट्टी टू के तहत, और इसलिए इसको फ्रीज किया गया था। पहले फोर्टी सेकंड अमेंडमेंट से फ्रीज किया गया था, एट्टी फोर्थ अमेंडमेंट से उसको फ्रीज कर दिया गया 2026 तक के लिए, ठीक है। तो 2011 के अनुसार अगर हम देखें तो पॉपुलेशन डेंसिटी 382 है, और अगर हम दो हज़ार ग्यारह, सॉरी, एक के अनुसार देखें तो ये है हमारी 325, 325।
क्लियर? तो यानी कि यहाँ पे पॉपुलेशन डेंसिटी भी हमारी क्या हो रही है, बढ़ रही है। क्लियर? अब यहाँ पे वही हम डेटा लिख लेते हैं, हाईएस्ट लोएस्ट, ठीक है, highest lowest state UT and district, state UT and district, ठीक है। तो स्टेट में अगर हम बात करें तो हाईएस्ट किसका होगा, आ, किसकी पॉपुलेशन डेंसिटी की, तो बिहार। बिहार का कोई बोल सकता है क्या? <laughs> ठीक है, तो बिहार हाईएस्ट होगा। तो बिहार का कितना है, तो वन वन ज़ीरो सिक्स, मतलब इतने लोग रहते हैं पर स्क्वायर किलोमीटर। और लोएस्ट की अगर बात करें तो अरुणाचल, ठीक है, इसीलिए तो बोलते हैं एक बिहारी सब पे भारी, ठीक है। यहाँ पे सत्रह लोग जो हैं रहते हैं पर स्क्वायर किलोमीटर। यूटी की बात करें दिल्ली, एंड you will shock कि यहाँ पे ग्यारह हज़ार दो सौ संतानवे लोग रहते हैं। <laughs> समझ रहे हैं, बिहार को भी पीछे पीछे नहीं बहुत पीछे छोड़ दिया, ठीक है। तो एक इलेवन थाउजेंड, लेकिन ये भी है कि मेजर कंट्रीब्यूशन इसमें भी बिहार के लोगों का भी काफ़ी होगा, मुझे ऐसा लगता है, ठीक है, क्योंकि बिहार यूपी के लोग काफ़ी लोग माइग्रेट करते हैं। अब क्यों ना करें जब नेता ही माइग्रेट कर रहे हैं। <laughs> एक पार्टी से दूसरी पार्टी, दूसरी पार्टी से तीसरी, फिर से वहाँ, यहाँ वहाँ, नेता ही माइग्रेट कर रहे हैं, तो फिर लोग क्यों ना करें, लोग को करना ही पड़ेगा। तो दिल्ली, ठीक है, ये है। और अंडमान एंड निकोबार लोएस्ट है, ठीक है, फोर्टी सिक्स। डिस्ट्रिक्ट की अगर बात करें नॉर्थ ईस्टर्न दिल्ली, अब इसका मैं बताऊंगा नहीं, ठीक है, क्योंकि एक तो मुझे भी अभी याद नहीं है और मैं वही आपको बताऊंगा जो मेरे हिम्मत की बस की बात हो, लेकिन इतना है कि मतलब सांसें फूल जाएंगी आपकी सुनकर डेटा, मतलब बहुत ज़्यादा है इसका, ठीक है, लेकिन हमें याद करने की ज़रूरत नहीं है। दिबांग वैली, दिबांग वैली कहाँ पड़ेगी, ऑब्वियस सी बात है आपका अरुणाचल में पड़ेगी, ठीक है। तो ये डेटा है, ध्यान रखना, स्टेट, यूटी और डिस्ट्रिक्ट का। अभी आते हैं रूरल अर्बन डिवाइड। तो मेजर कंपोनेंट जो यहाँ तक था ना, सबसे पहले तो आपको वो, वो याद रखना है। अब जो यहाँ पे मैं बताने वाला हूँ थोड़ी सी चीज़ें हैं, ज़्यादा अब चीज़ें बची नहीं हैं, ये थोड़ा सा मैं फिर से ही बोल रहा हूँ कि याद करना है, लेकिन ये प्राइमरी आपका वो रीज़न होना चाहिए, ये उसके बाद में रूरल अर्बन डिवाइड, ठीक है। नीतीश कुमार भी लाइक मैं सीएम था और रहूँगा, हाँ नीतीश कुमार का ही मानना पड़ेगा ना, पहले लालू जी के साथ, फिर मोदी जी के साथ, फिर लालू जी के साथ, अब फिर मोदी जी के साथ। <laughs> हवा का रुख देखो और वहीं पर निकल लो, है कि नहीं। तो रूरल अर्बन डिवाइड पे आते हैं। तो मुझे तो पता नहीं ऐसा सेटिंग टाइप लगता है कि वहाँ जाना उस खेमे में <laughs> उसकी सारी चीज़ें जो है बताना, और लास्ट टाइम में जब एकदम एन मोमेंट आया तो उनको छोड़ के चले आना, उनको वीक करके चले आना, ठीक है। हम्म। चलो तो अब स्टार्ट करते हैं rural urban divide. Rural urban divide का मतलब ये है कि रूरल पॉपुलेशन इंडिया में कितनी है, अर्बन कितनी है, ये इस तरह से सारी चीज़ें देखेंगे, ठीक है। तो रूरल में अगर हम बात करें, ठीक है, उसमें इस तरह से नहीं देखेंगे, स्टेट यूटी डिस्ट्रिक्ट इसमें उस तरह से नहीं देखेंगे, इसमें देखेंगे रूरल में कि भाई कितनी पॉपुलेशन है और कौन कौन से टॉप थ्री स्टेट हैं। एट थर्टी थ्री मिलियन याद रखो, but to be very precise eight thirty three point one million population rural India की है, और sixty eight point eight percent ये कॉन्स्टिट्यूट करती है टोटल रूरल पॉपुलेशन का, यानी कि अगर हम पूरी पॉपुलेशन लें इंडिया की तो उसका 68.8 परसेंट है। आप परसेंटेज भी निकाल सकते हैं, तो रूरल इतना है। और टॉप थ्री स्टेट्स की अगर हम बात करें, इसमें टॉप थ्री स्टेट्स कौन से हैं, तो ये हैं आपके यूपी। सबसे पहले तो यू मतलब जो फर्स्ट नंबर पे उसको याद रखना है, देन बिहार, देन आपका वेस्ट बंगाल। बॉटम थ्री अगर बोल दूं कि बॉटम थ्री स्टेट्स कौन से, यानी कि जहाँ पे सबसे कम रूरल पॉपुलेशन है, तो सबसे कम पॉपुलेशन कहाँ पे थी? सिक्किम में ही थी, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे कम रूरल पॉपुलेशन ही है, भी है, मिजोरम एंड गोवा, ठीक है। ये पॉपुलेशन के बेसिस पे है, ठीक है। एरिया के बेसिस पे अगर हम लार्जेस्ट की बात करेंगे तो राजस्थान हो जाएगा एरिया टर्म्स में, ठीक है। एरिया टर्म्स में वैसे वो CENSUS का पार्ट नहीं होता, बट फिर भी एरिया लार्जेस्ट के टर्म्स में होता है राजस्थान, लार्जेस्ट स्टेट है हमारा राजस्थान। और स्मॉलेस्ट अगर हम बात करें एरिया के टर्म्स में वो है हमारा गोवा, ठीक है। तो ये टॉप थ्री और टॉप बॉटम थ्री हमने देख ली। अब यहाँ पे अर्बन देख लेते हैं कि अर्बन इंडिया का कितना क्या पॉपुलेशन है। तो अर्बन इंडिया है 377.1 मिलियन, वहाँ पे कितना था 833.1, यहाँ 377.1 मिलियन है। पॉइंट वन याद करने की इतना ज़रूरत नहीं है, आप और फिगर भी याद कर सकते हैं, वो तो आपको एग्जाम में याद ही आ जाए कि हाँ बाद में पॉइंट वन लगा हुआ था। ये thirty one point two percent simple है, हंड्रेड से इसको सब्ट्रैक्ट कर देना, एक डेटा याद रखो, सौ से सिक्सटी एट पॉइंट एट को सब्ट्रैक्ट करोगे तो thirty one point two percent ही आएगा आपका। यहाँ पे अगर हम बात करूँ कि टॉप थ्री स्टेट्स कौन से हैं जहाँ पे सबसे ज़्यादा अर्बन पॉपुलेशन रिसाइड करती है, ये है हमारे महाराष्ट्र, ये दूसरे में आता है हमारा उत्तर प्रदेश, देन तीसरे पे आता है हमारा तमिलनाडु। और अगर हम बॉटम थ्री स्टेट्स की बात करेंगे, यानी सबसे निचले पायदान पे तीन राज्य कौन से आते हैं, तो सबसे पहले अगेन सबसे निचले पायदान में अगर बात करें तो यहाँ पे आएगा आपका सिक्किम, देन आएगा आपका अरुणाचल प्रदेश एंड देन आएगा आपका मिजोरम। लेकिन ध्यान रखिएगा ये एब्सोल्यूट टर्म्स में बात करूं, अगर परसेंटेज टर्म्स में आपसे पूछ लेगा, ठीक है, परसेंटेज टर्म्स में, तो परसेंटेज टर्म्स में रूरल में हाईएस्ट परसेंटेज ये है आपका हिमाचल प्रदेश का, ठीक है, हिमाचल प्रदेश का रूरल में परसेंटेज टर्म्स में। और अगर अर्बन में पूछ लेगा, अर्बन में सबसे ज़्यादा हाईएस्ट परसेंटेज किसका है, तो answer would be Goa. Alright, Goa का परसेंटेज टर्म्स में सबसे हाईएस्ट है। और, और, और क्या यहाँ पे डेटा बन क्वेश्चन बन सकता है? रूरल हाईएस्ट हो गया, रूरल यहाँ पे, हम्म, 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 ठीक, इतना ही क्वेश्चन बनेगा आपसे, ठीक है। एक तो एब्सोल्यूट टर्म्स में और रूरल में हाईएस्ट किसका है और अर्बन में हाईएस्ट किसका है, ठीक है। और अगर परसेंटेज टर्म्स में ऐसे पूछ लेगा कि भाई, और एक चीज़, हाँ, अब एक चीज़ हमेशा ध्यान रखना कि जब भी परसेंटेज टर्म्स में पूछा जाता है तो उसका मतलब क्या है, अगर आपको नहीं समझ में आया तो परसेंटेज का मतलब ये होता है कि हमने पूरा पॉपुलेशन ले लिया, देन उसमें से रूरल का परसेंटेज निकालना। जैसे फॉर एग्जाम्पल वैसे तो यूपी टॉप पे है, वैसे हम एब्सोल्यूट टर्म्स में देखें कि यूपी टॉप पे है, तो ये मैंने ले लिया, मान लेते हैं यूपी, और ये लेफ्ट साइड में हमारा हिमाचल प्रदेश है, ठीक है, और ये यूपी है, ठीक है। तो यूपी का मान लेते हैं इतना जो पॉपुलेशन है, इतना पॉपुलेशन ये रिसाइड करता है कहाँ पे, रूरल इंडिया में, ठीक है। लेकिन मैं मान लेता हूँ कि हिमाचल प्रदेश का इतना पॉपुलेशन है जो रिसाइड करता है, ठीक है। तो समझ रहे, समझ गए होंगे आप यहाँ पे कि अगर मैं परसेंटेज टर्म्स में कैलकुलेट करूँगा तो हिमाचल प्रदेश का ज़्यादा परसेंटेज निकल के आएगा, और वहीं यूपी का अगर मैं परसेंटेज कैलकुलेट करूँगा तो कम निकलेगा, लेकिन इससे तो ये काफ़ी बड़ा है, ठीक है। तो यूपी का इस सेंस में हाईएस्ट है और परसेंटेज टर्म्स में हिमाचल प्रदेश का हाईएस्ट है। अब यहाँ पे हम बढ़ेंगे कास्ट बेस्ड, जो हमारा एक तरह से बोल सकते हैं कि किस तरह से डिस्ट्रीब्यूशन है। जैसे मेनली हमें इस तरह से नहीं पढ़ना है कि भाई जनरल कैटेगरी कितनी हो, बीसी कैटेगरी कितनी, लेकिन हाँ शेड्यूल्ड कास्ट और शेड्यूल्ड ट्राइब का हमें पढ़ना होता है, because इससे भी क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। तो शेड्यूल्ड कास्ट जिनको हम एससी बोलते हैं, तो ये कितना है पॉपुलेशन का, तो पॉपुलेशन इनकी है 201 मिलियन। एक मिलियन में कितने जीरो होते हैं भाई, 201 मिलियन। और परसेंटेज में अगर बात करेंगे, ये इंपॉर्टेंट है, 16.6% ऑफ टोटल पॉपुलेशन ये निकल के आता है, पूरी जनसंख्या का 16.6%। अब यहाँ पे अगर आपसे पूछ लेगा कि हाईएस्ट किसका है, मतलब कहाँ पे रहता है एससी पॉपुलेशन, तो यूपी में। लोवेस्ट अगर पूछ लेगा, यहाँ पे स्टेट डिस्ट्रिक्ट और वो उस तरह से नहीं करना है, लोवेस्ट अगर हम बात करें तो यूपी का हाईएस्ट और मिजोरम का लोवेस्ट है। और यही अगर आपसे परसेंटेज सेंस में पूछ लेगा हाईएस्ट, तो पंजाब में सबसे ज़्यादा एज अ परसेंटेज रहते हैं। जो भी स्टेट छोटा होता है ना, किसी भी चीज़ में जब हम परसेंटेज की बात करते हैं, जैसे मिजोरम में सबसे ज़्यादा परसेंटेज ऑफ फॉरेस्ट है, सबसे ज़्यादा फॉरेस्ट अगर हम एब्सोल्यूट सेंस में देखें, न्यूमेरिकल वैल्यू देखें, तो मध्य प्रदेश में, लेकिन परसेंटेज टर्म्स में मिजोरम में ज़्यादा है। क्यों भाई? जो छोटा राज्य होता है वो परसेंटेज टर्म्स में ऊपर निकल के आ जाता है, तो ये हमेशा ध्यान रखना, ठीक है। और अगर हम लोवेस्ट में परसेंटेज टर्म्स में बात करेंगे तो मिजोरम यहाँ पे भी है, क्योंकि मिजोरम काफ़ी छोटा राज्य है, इसलिए। अब आते हैं रिलीजन बेस्ड, लेकिन यार उससे पहले अभी एक और हमें वो पढ़ना है, that is scheduled tribe. Scheduled caste का तो पढ़ लिया, शेड्यूल्ड ट्राइब का पढ़ना है, ठीक है। उसके बाद ये कास्ट, ये जो हमारा रिलीजन बेस्ड है ये लास्ट है, ठीक है। इसके बाद फिर हम लोग क्वेश्चंस करेंगे और आपका कोई डाउट होगा तो आप पूछ लेंगे, ठीक है। शेड्यूल्ड ट्राइब पे आते हैं अभी, शेड्यूल्ड ट्राइब, तो इसकी बात करें तो ये टोटल पॉपुलेशन वहाँ पे कितनी थी, 201 मिलियन, यहाँ पे होगी आपकी 104 मिलियन, 104.3 मिलियन। और टोटल पॉपुलेशन के परसेंटेज टर्म्स में अगर बात करूँ तो 8.6% of total population of India, पूरी जनसंख्या का 8.6% है। और हाईएस्ट की बात करेंगे, सबसे ज़्यादा एसटी पॉपुलेशन शेड्यूल्ड ट्राइब कहाँ पे रहते हैं, तो ये मध्य प्रदेश में रहते हैं। हाईएस्ट अगर परसेंटेज में अगर पूछ ले तो आंसर लक्षद्वीप हो जाएगा, ठीक है, लक्षद्वीप हो जाएगा। और भी हम आगे पढ़ेंगे कि सबसे ज़्यादा जो मुस्लिम पॉपुलेशन अगर किसी यूटी में रहती है तो वो लक्षद्वीप में ही रहती है, ठीक। और लोवेस्ट में अगर देखें तो लोवेस्ट में हमारा एक स्टेट नहीं आते हैं, बहुत स्टेट आते हैं, जैसे पंजाब हो गया, ठीक है, और हरियाणा भी हो गया, पंजाब, हरियाणा और दो हमारी यूटी हैं, that is Delhi and Delhi and Chandigarh. यहाँ पे zero the state and UTs have zero S T population है, फिर नो एस टी पॉपुलेशन। तो भाई इसमें लोवेस्ट का वो सवाल ही नहीं उठता है, क्योंकि इतने से हैं, पंजाब, हरियाणा है, दिल्ली, चंडीगढ़ है, यहाँ पे एस टी पॉपुलेशन है ही नहीं, ठीक है, कोई शेड्यूल ट्राइब ट्राइब नहीं है। अब आते हैं रिलीजन बेस्ड पे, ठीक है, यहाँ पे एक nineteen fifty one, sixty one, seventy one, eighty one, ninety one, two thousand one, two thousand eleven का यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है, one two three four five six seven, यानी कि सेवेंथ नंबर पे हमें फोकस करना है, that is 2011 का CENSUS. 2011 के CENSUS के अगर हम देखें तो हिंदुइज्म यानी हिंदू पॉपुलेशन कितना है पूरी पॉपुलेशन का 79.8 परसेंट, इस्लाम यानी कि मुस्लिम पॉपुलेशन 14.2 14.23 percent, Christianity 2.3 percent, Sikhism 1.72 percent, Buddhism 0.7 percent, Jainism 0.37 percent and Zoroastrian तो नॉट अवेलेबल, ठीक है, एंड अदर रिलीजन 0.9 परसेंट। तो ये सब हमें फोकस किस पे करना है कि हिंदू का पॉपुलेशन कितना है टोटल का पॉपुलेशन का, इस्लामी मुस्लिम पॉपुलेशन कितना है, क्रिश्चियन पॉपुलेशन कितना है, सिख पॉपुलेशन कितना है, बुद्ध पॉपुलेशन कितना है, जैन पॉपुलेशन कितना है। नहीं, सबसे कम पॉपुलेशन अगर हम देखें सब में तो जैनिज्म का पॉपुलेशन सबसे कम है। अब यहाँ पे ये क्वेश्चन आपसे बनेगा कि हाईएस्ट डिकेडल ग्रोथ रेट किस कम्युनिटी ने देखी। हाईएस्ट डेकेडल ग्रोथ रेट यानी कि 2001 से अगर हम कंपेयर करें हाईएस्ट डेकेडल, ठीक है, ग्रोथ रेट अगर हम 2001 से कंपेयर करें 2011 के डेटा को, तो सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन नोटिस करो किसने किया, खुद आप करोगे तो हो सकता है कि आपको लंबे समय तक याद रहे। 18.46, 79.8, 13.43, 14.23। तो ऑब्वियस सी बात है, अगर आप सब में आप कैलकुलेट, यहाँ पे तो ना के बराबर है पॉइंट में, यहाँ पे तो ग्रोथ तो छोड़ो डिक्रीज हो गया सिख में तो, ठीक है, बुद्धिज़्म डिक्रीज हो गया, जैनिज्म डिक्रीज हो गया है, तो इन सब में तो डिक्रीज देखने को मिला है, ठीक है, इन सब में। हिंदुइज्म और इस्लाम को अगर छोड़ दिया जाए तो सब में डिक्रीज, या सॉरी हिंदुइज्म में भी आपको डिक्रीज देखने को मिला है सिवाय इस्लाम के, ठीक है। इस्लामिक यानी मुस्लिम धर्म में अगर हम decadal growth rate in population की बात करें, ठीक है, ये तो as a percentage of population है, तो हाईएस्ट डेकेडल ग्रोथ रेट आपकी होगी मुस्लिम पॉपुलेशन की, ठीक है। इन्होंने जो द, आ, मतलब वृद्धि दर देखी है दैट is रफली 24, अगर हम एब्सोल्यूट सेंस में देखेंगे तो 24.6 परसेंट, ठीक है। ये अगर हम बात करें highest decadal growth rate, lowest अगर बात कर लें तो लोवेस्ट में तो ठीक है ये हो गया, ठीक है यहाँ पे, ठीक है, तो लोवेस्ट यहाँ पे निकल के आएगा जैन्स का, ठीक है, लोवेस्ट यहाँ पे निकल के आने वाला है जैन्स का। तो लोवेस्ट अगर डेकेडल ग्रोथ रेट अगर आपसे पूछ ले कि किस मतलब कम्युनिटी की रही है, तो लोवेस्ट डेकेडल ग्रोथ रेट ये रही है जैन्स की। और एक चीज़ ध्यान रखना, कि अगर लिटरेसी रेट की पूछेंगे तो हाईएस्ट लिटरेसी रेट जैन्स की ही है। अगर सारी कम्युनिटीज़ में बात करें सबसे ज़्यादा साक्षरता दर किसकी है तो वो जैनिज्म कम्युनिटी की रही है, मोस्ट लिटरेट है, ठीक है। और सबसे लीस्ट लिटरेट अगर बात करें तो मुस्लिम्स हैं, ठीक है, लीस्ट लिटरेट है ये, सबसे कम लिटरेट है। सबसे ज़्यादा डिजिटल ग्रोथ रेट मुस्लिम्स की यानी इस्लाम धर्म की, और सबसे कम लिटरेसी रेट और lowest digital growth rate Jains की, और सबसे ज़्यादा लिटरेसी रेट इन्हीं की है ये ये चीज़ ध्यान रखिएगा, ठीक है। और तो यहाँ पे मिसलेनियस कुछ चीज़ें देख लेते हैं, बाकी हमारा रिलीजन बेस भी खत्म हो गया। ये चीज़ ध्यान रखिए रखिएगा कि मतलब एक तरह से हिंदुइज्म, इस्लाम, क्रिश्चियनिटी का डेटा थोड़ा सा याद रखिएगा, और सिख तक भी याद रखिएगा कि कितना क्या डेटा, because ये डेटा भी इस बार पूछ लिया गया था एग्जाम में, इसलिए। बाकी टॉकिंग अबाउट द मिसलेनियस कुछ इक्का दुक्का चीज़ें हैं, जैसे कि अभी अगला जो सेंसस है वो 2021 में होना था 2011 के बाद, लेकिन वो नहीं हुआ 2021 में, 2024 के एंड में होने की उम्मीद है। अब यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, that is कि क्योंकि अब हम इतने डिजिटलाइज हो चुके हैं तो यहाँ पे हम डिजिटल एक हमने एक तरह का इनिशिएटिव लिया है, that is census management census management and monitoring system को डेवलप किया गया है। Census management and monitoring system, ये जो इसको इन शॉर्ट हम बोल सकते हैं सी एम एम एस, ये एक इनिशिएटिव है जो कि इसका यूज़ करके 2024 में सेंसस का जो डेटा है उसको कलेक्ट किया जाएगा। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, ध्यान रखिएगा। फिर आपसे ये क्वेश्चन हो सकता है कि ऐसे पूछ ले, कभी-कभी क्वेश्चन पूछ भी लिया जाता है कि डेमोग्राफिक डिविडेंड क्या चीज़ होती है ये, what is this demographic dividend. हो सकता है आपने न्यूज़ में कभी सुना भी हो इसका नाम। इसका मतलब होता है वर्किंग एज ग्रुप, मतलब वो एज ग्रुप हम बोलते भी कि इंडिया का डेमोग्राफिक डिविडेंड सबसे अधिक है, सबसे ज़्यादा है, क्योंकि हमारे यहाँ पे सबसे ज़्यादा वर्किंग पॉपुलेशन है, वर्किंग एज ग्रुप को बोलते हैं। और अगर मैं इसमें ईयर की बात करूँ तो ये 15 से चौंसठ साल, कहीं कहीं पे हो सकता है क्योंकि ऑफिशियल तो कहीं पे है नहीं, 20 से उनसठ भी होता है। तो मोस्टली तो अभी I think SSC ने पूछा भी था तो 15 टू 64 माना था, लेकिन इसको भी याद रखिएगा 20 से लेके उनसठ तक इसको वर्किंग एज ग्रुप कंसिडर किया जाता है। एंड अभी एक कब का एग्जाम हुआ था, पता नहीं कौन सा एग्जाम हुआ था, उसमें ये क्वेश्चन पूछ लिया, बड़ा अजीब सा क्वेश्चन था कि percentage of total migrants from Nepal, मतलब नेपाल से कितने लोग माइग्रेट किए हैं 2011 के सेंसस के अकॉर्डिंग, परसेंटेज ऑफ टोटल, क्योंकि नेपाल, भूटान इन कंट्रीज से बहुत लोग माइग्रेट करके इंडिया में आते हैं, तो percentage of total migrants from Nepal या फिर इमिग्रेंट्स भी बोल सकते हैं, because वो हमारी कंट्री में है, बाहर कंट्री से, अगर हमारी कंट्री से जाते हैं तो एमिग्रेंट बोलते हैं कि नहीं, तो फ्रॉम नेपाल, तो ये रहे हैं रफली 15.1%, ठीक है, ये चीज़ थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। बाकी यहाँ पे हमारा लेक्चर होता है ख़त्म। अब हम लोग करेंगे इसके क्वेश्चंस, किसी कोई डाउट होगा तो पूछ लेगा।
कमेंट्स क्यों नहीं आ रहे भाई? अच्छा सर वीडियो प्राइवेट तो नहीं होगी? नहीं नहीं प्राइवेट नहीं होगी। ट्रांसजेंडर कहाँ गया? दो सौ करोड़ का आंकड़ा कब होगा? Fifteen point one percent thank you बोलने का तरीका थोड़ा। तो जल्दी करो, जाना है। अच्छा कहाँ जाना है? आज तो मज़ा आ गया। अच्छा <laughs> ठंड बहुत है, तुम्हारी आदत पड़ गई ना कि आज कल से ज़्यादा ठंड आ गया। और हाँ, तुम लोगों की कंडीशन ऐसी तो नहीं है कहीं? जल्दी बताओ। <laughs> ऐसी ना कंडीशन तुम लोगों की? आर्टिकल 82 बता दीजिए, एंटी रेडियल, ये मतलब पॉलिटी क्लास नहीं है, उसको तो मैंने बस रिवाइज़ करवाया था। अगर आपका किया ही नहीं है तो फिर आप पहले पढ़िए उसको कि 82 है क्या अभी, क्योंकि पॉलिटी क्लास नहीं है ना। हवेली में जाना है, अच्छा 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 फिर तो जल्दी करवाना पड़ेगा। अभी हवेली में तो भी ज़रूरी होता है जाना, जल्दी से करो फिर। Modern regular census in India was started in by whom? तो जल्दी से करिए। The modern regular census in India was started in 1881 by, तो किसने स्टार्ट किया था? रिपन, लिटन, पॉवेल या फिर क्लाइव ने? तो ये स्टार्ट किया था पहला modern regular census, modern regular census regular Ripon ने, ठीक है। वैसे तो मेयो के टाइम पे हुआ था। 2024 के बाद कब होगा? 2021 के बाद आप कैलकुलेट कर लो, होना तो चाहिए क्या जैसे 2031 में, ठीक है। तो अगर बात करें रिपन के टाइम पे हुआ था 1881 में, यहाँ पे ईयर भी मेंशन ना इसलिए। वैसे तो 1872 में पहला हुआ था मेयो के टाइम पे। इस टाइम पे CENSUS कमिश्नर कौन था? CENSUS कमिश्नर इस टाइम पे डब्ल्यू सी प्लॉडेन था। और फादर ऑफ इंडियन CENSUS किसको बोलते हैं? हेनरी वॉल्टर को बोलते हैं, because 1830 में पहला किसी सिटी जो कि ढाका सिटी थी उसका, क्योंकि तब वो इंडिया का ही पार्ट था तो इसलिए ढाका में हुआ था, और इसलिए हेनरी वॉल्टर को फादर ऑफ इंडियन CENSUS बोलते हैं। लेकिन इस टाइम पे कौन था? डब्ल्यू सी प्लॉडेन था, ठीक है, प्लॉडेन। और चंद्रमौली जी जो है हमारे 2011 वाले में था। अगला क्वेश्चन चलिए, तो अगला है census held in 2011 was the dash of independent India. 2011 के जो हुई जनगणना स्वतंत्र भारत की कौन सी थी जनगणना? तो 2011 वाली पूछ रहा है, तो फिफ्टीन सेवन्थ इंडिपेंडेंट इंडिया की पूछ रहा है तो फिर सेवन्थ होगा। वैसे तो फिफ्टींथ है, अभी हम लोगों ने देखा भी था, ठीक है, one two three four five six seven number पे तो आया था, तो सेवन्थ और वैसे फिफ्टींथ नंबर की है, ठीक है, अगर हम 1872 से कैलकुलेट करेंगे तो।
अगला क्वेश्चन है हमारा the slogan of census 2011 was और ये सारे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस हैं, क्योंकि थोड़ा सा जल्दी में लिखना मैं मतलब भूल गया था, लिखे नहीं हुए यहाँ पे। तो जनगणना 2011 का नारा क्या था? नारा था, बढ़े चलो, क्या R our census our future option number D the provisional figures of India's largest census 2011 were release in New Delhi were released by तो किसने रिलीज़ किए थे? आप इसको गेस कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि मैंने आपको ये बताया था कि सेंसस को पब्लिश करने का काम किसका होता है, कौन करता है। तो ध्यान रखना कि इसका काम होता है मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स का, मोहा का, ठीक है। और उसमें कौन होता है? Office of registrar general and census commissioner of India. और एक चीज़ यहाँ पे जो मिसलेनियस वाला सेक्शन था उसमें एक चीज़ नोट कर लेना, मैं बताना भूल गया, that is कि जो अभी सेंसस मतलब रजिस्ट्रार जनरल है एक तरह से, ठीक है, वो या फिर सेंसस कमिश्नर हम बोल सकते हैं, मृत्युंजय, ठीक है, मृत्युंजय, अभी ये 2022 में ये अपॉइंट हुए हैं, तो मोस्ट प्रोबेबली इन्हीं के अंडर में होगा, ठीक है। मृत्युंजय कुमार नारायण इनका नाम है, एम के नारायण याद कर लो, ठीक है। इन्हीं के टाइम पे ऐसे याद कर लो कि अभी जो अगला वाला सेंसस है अगर ये हटाए नहीं जाते हैं तो ये इन्हीं के अंडर में होगा, ठीक है। Number of total states and UTs and number of district recorded in this census, तो ये भी हम लोगों ने देखा था स्टार्टिंग में कि total 35 states and UTs सारे मिला के राज्य और केंद्र शासित प्रदेश और छः सौ चालीस आपका, और बाकी अगर आप एलिमिनेट भी कर ही सकते थे अगर आपको स्टेट प्लस यूटीज़ पता था तो। एट्थ नंबर क्वेश्चन है, which state according to census 2011 is most populous populous सबसे ज़्यादा जनसंख्या का किसकी है? तो अपने यूपी का कोई बोल सकता है क्या है? <laughs> यूपी होगा, ऑब्वियस सी बात है। Then हमारा बिहार होगा। लोएस्ट अगर बात करें सिक्किम में है population. Which state and UT according to the census 2011 is least populous, again हमने अभी देखा लीस्ट पॉपुलेशन सिक्किम की है। यूटी की अगर बात करें तो यूटी में लीस्ट पॉपुलेशन लक्षद्वीप, एल से लोवेस्ट और एल से लक्षद्वीप हो जाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे लिटरेसी रेट बहुत ज़्यादा है, तो ऐसे याद कर लो कि यहाँ की पॉपुलेशन बहुत कम है। बिहार की अगर हम बात करें तो बिहार तो खैर सेकंड नंबर पर आता है पॉपुलेशन टर्म्स में, लेकिन ठीक है एल से लोवेस्ट और एल से आप लक्षद्वीप आपको याद रखना है। और अच्छा ये बताइए कि जो यूपी है टोटल जो हमारा पॉपुलेशन है इंडिया का, उसका कितना परसेंटेज पॉपुलेशन है परसेंटेज वाइज, ये जल्दी से बताना है। जैसे हमारा इंडिया जो है पूरे वर्ल्ड के पॉपुलेशन का 17.5% पॉपुलेशन इंडिया में ही रिसाइड करता है, और अगर हम यूपी की बात करें तो 16% है ये पूरे इंडिया के पॉपुलेशन का। टेंथ, एज पर 2011 का census the state in India with the highest urban population, सबसे ज़्यादा शहरी जनसंख्या कहाँ पे है? शहरी जनसंख्या की बात हो रही तो उत्तर महाराष्ट्र होगा। अगर ये रूरल की बात कर लेता तो मेरा आंसर क्या होता? उत्तर प्रदेश होता, ठीक है, क्लियर। आगे बढ़ते हैं। और अगर ये पूछ लेता कि रूरल परसेंटेज वाइज, अगर परसेंटेज वाइज पूछता तो मेरा उत्तर क्या होता? हिमाचल प्रदेश होता, ठीक है, हिमाचल प्रदेश, ठीक है। और अगर अर्बन में परसेंटेज हाईएस्ट पूछ लेता, परसेंटेज हाईएस्ट, तो अर्बन में मेरा क्या आंसर हो जाता? अर्बन में मेरा आंसर गोवा हो जाता, ठीक है। गोवा अर्बन पॉपुलेशन सबसे ज़्यादा कहीं पे है तो वो गोवा में है परसेंटेज वाइज, क्योंकि छोटा है ना, तो मैंने बताया था जहाँ छोटा होगा तो परसेंटेज टर्म्स में ऊपर आ जाता है वो। एज पर 2011 का census literacy rate among Indians कितनी है लिटरेसी रेट? हम्म, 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 ठीक। और मेल और फीमेल की जरा डिस्ट्रीब्यूशन बता दो जरा, मेल और फीमेल का कितना लिटरेसी रेट है? तो मेल का हमने देखा था 82.14% और फीमेल का यानी कि महिलाओं का 65.46 साक्षरता दर था।
डिफरेंस कितना निकल के आया था? आठ से चौदह यानी कि sixty sixteen point six eight percent निकल के आया था। और हाईएस्ट डिफरेंस किस स्टेट में था? और मैं बार बार इसीलिए उन फैक्ट्स को कर रहा हूँ ताकि आपके दिमाग में एकदम पूरा तो यार नहीं, अगर मैंने हंड्रेड परसेंट चीज़ें करवाई हैं तो उसका वही ना कि ये परसेंटेज नंबर जितना बड़ा हो सके, जितना आपके दिमाग में अभी इसी लेक्चर के बाद ही मतलब दौरान ही सेटल हो, हो सके तो उसकी मैं पूरी कोशिश कर रहा हूँ। फिर आपको करना ही है रिवाइज एक ध्यान रखिएगा इस चीज़ को, ठीक है, कि ऐसा आपने आप में से कई लोगों ने सुना भी होगा कि जो हमारे मेमोरी में ज़्यादा डिप्लीशन होता है वो शुरू के कुछ घंटों में होता है, ज़्यादा होता है। तो शुरू के अगर कुछ घंटों में अगर आप फिर से एक बार उसका रिविजन कर लेंगे तो कम चीज़ें डिलीट होंगी, डिलीट तो होंगी क्योंकि फिर फिर से आपको एक बार रिविजन करना होगा, लेकिन शुरुआती आवर्स में ज़्यादा वो होता है। तो एक काम करिएगा कि चलो मैं वो तो क्विज़ डलवा ही दूँगा बाद में, लेकिन एकदम तो क्विज़ अभी डल नहीं जाएगी एप्लीकेशन पे, मैं कोशिश करूँगा, ठीक है। और लेकिन वही कि सोने से पहले इसको एक बार रिवाइज़ कर लेना, अपने दिमाग में ऐसे बैठना, ठीक है। और ऐसे हाँ पहले पॉपुलेशन, फिर कितनी पॉपुलेशन थी, मेल फीमेल, फिर सेक्स रेशो, फिर आंखें बंद करके फिर लिटरेसी रेट पढ़ा था, फिर हमने ज़ीरो टू सिक्स वालों का पढ़ा था कितना पॉपुलेशन वगैरह, और पॉपुलेशन डेंसिटी पढ़ा था, then rural urban divide पढ़ा था, इस तरह से, ठीक है। तो रूरल अर्बन डिवाइड के पहला वाला जितना डेटा है पहले उसको अच्छे से याद कर लेना, बाद वाला उतना इंपॉर्टेंट नहीं है जितना कि पहले वाला है। तो हाईएस्ट अगर हम डिफरेंस अगर बात करेंगे किस स्टेट में है मेल और फीमेल की लिटरेसी रेट में, तो राजस्थान में। और एक चीज़ ध्यान रखना कि राजस्थान में लोवेस्ट फीमेल लिटरेसी रेट भी है, लोवेस्ट लिटरेसी रेट बिहार में है, लोवेस्ट लिटरेसी रेट बिहार में है, लेकिन लोवेस्ट फीमेल लिटरेसी रेट अगर बात करेगा तो वो राजस्थान में है, क्योंकि ओवरऑल हम जब लेंगे तो बिहार आएगा। अब तुम्हारे दिमाग में ये भी हो सकता है क्वेश्चन है कि फिर मतलब हाईएस्ट फीमेल कहाँ पे है, केरल में ही है कि नहीं है? बिल्कुल, हाईएस्ट मेल पूछ लेगा केरल में, हाईएस्ट फीमेल पूछ लेगा केरल में, ओवरऑल भी केरल में ही है। लेकिन लोवेस्ट फीमेल का क्योंकि बिहार नहीं है, वैसे लोवेस्ट मेल लिटरेसी रेट वो बिहार की ही है, ऑब्वियस सी बात है, उसमें भी बिहार नहीं होगा तो फिर ओवरऑल कैसे बिहार हो जाएगा, है कि नहीं? तो ओवरऑल तो बिहार है और लोवेस्ट मेल भी बिहार है, सब कुछ ठीक है वहाँ तक, लेकिन लोवेस्ट फीमेल में राजस्थान आता है और टॉप पे, और मेल और फीमेल के डिफरेंस में भी राजस्थान टॉप पे आता है अकॉर्डिंग। और कल हाँ ध्यान रखना भाई, कल हम लोगों की क्लास है करंट अफेयर्स की, जितने भी करंट अफेयर्स हैं आपके दो हज़ार सॉरी जनवरी दो हज़ार चौबीस के, वो सारे हम लोग कल करने वाले हैं in the same time six P M पे स्टार्ट होगी हमारी क्लास। हप्पू सिंह ने सौ रुपये दिए, गुरु जी मैंने अभी इस जनसंख्या में बहुत योगदान दिया है, हमें भी सम्मानित किया जाएगा राष्ट्र। <laughs> समझ रहे हैं दरोगा हप्पू सिंह, तुमने I think now contribution दिया और दसवां कॉन्ट्रीब्यूशन तुम देने जा रहे हो, है ना, तुम समझ गए होगे। The literacy rate of India तो कितनी है? तो literacy rate of India 2011 CENSUS के अकॉर्डिंग 74.04 परसेंट है, अभी देखा था। और मेल की कितनी है? 82.14 परसेंट और फीमेल की कितनी है? 65.46 परसेंट। अगला क्वेश्चन देखते हैं थर्टींथ। अकॉर्डिंग टू 2011 का census, the union territory of India with lowest literacy rate. और ये पैसा वैसे मत भेजा करो भाई, है ना। <laughs> हाँ, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत का सबसे कम साक्षरता, ऐसा नहीं कि पैसे से दिक्कत ना ना ना, ना। <laughs> यूट्यूब रख लेता है यार, ठीक है, तो वैसे भेज दिया करो फ़ोन पे वगैरह में। <laughs> 2011 का CENSUS की अगर बात करें तो lowest literacy rate, lowest literacy rate, lowest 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 lowest, ठीक है। तो हमने देखा था भाई लोवेस्ट सेक्स रेशियो दमन, लड़कियों के दमन हो रहा था, तो दादरा ने बोला हम कैसे, हम भी तो लोवेस्ट में कहीं पे आए टॉप पे, ठीक है, तो option number C. According to 2011 का CENSUS, the literacy rate among women in India, तो लिटरेसी रेट कितनी है वुमेन की, तो 82.14 है मेल की और फीमेल की 65.46% है। मेन का वही बार बार वही देख रहे हैं डेटा, अब एकदम दिमाग में सेटल डाउन हो जानी चाहिए चीज़ें आपके। सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन है, as per two thousand two thousand eleven का census the number of women per thousand man कितनी है, मैंने सेक्स रेशियो कितना है इंडिया का, तो हमने 2011 के CENSUS के अकॉर्डिंग तो ये हमारा 943। लेकिन अब देखो यहाँ पे 943 ऑप्शन में कहीं नहीं है, 940 आंसर होगा। क्यों? क्योंकि ये जो मैंने बताया ना कि जो प्रोविजनल CENSUS पब्लिश होता है उसमें नाइन, 940 था ये, ठीक है। तो सबसे नज़दीक भी 943 के हम 940 को ही ऑब्जर्व कर सकते हैं, तो वही आपको मारना है, ठीक है। मैं अगेन बता दूँ ना, वैसे 943 है लेकिन 940 जो है प्रोविजनल जो CENSUS हुआ था उसके अकॉर्डिंग है। जैसे कि मैंने बताया था चाइल्ड सेक्स रेशियो, अगर मैं पूछूँ आपसे तो child sex ratio, child sex ratio कितना है? चाइल्ड सेक्स रेशियो 919, लेकिन प्रोविजनल अगर बात करें 914 है, ठीक है, 914। 2001 में कितना था? आ, ये 927 था बच्चों के लिए और ये डिक्रीज हो गया है, ठीक है, चाइल्ड सेक्स रेशियो। लेकिन ओवरऑल सेक्स रेशियो अगर हम पूरा के बात करें तो 2001 में 933 था और अभी 943, 943 हो चुका है ओवरऑल अगर बात करेंगे। 2001 का है, ये 2011 का है, ठीक है, ये 2001 का है, लेकिन ये चाइल्ड सेक्स रेशियो है और ये भी 2011 का चाइल्ड सेक्स रेशियो है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। Dibang valley Arunachal Pradesh and Samba valley and Jammu and Kashmir have, तो ये दिबांग वैली कहाँ पे हमने पढ़ा था? दिबांग वैली कुछ याद आ रहा है आपको? दिबांग वैली दो जगह पढ़ा था। एक तो हमने पढ़ा था कि इसकी सबसे कम जनसंख्या घनत्व है और सबसे कम जनसंख्या भी इसी की है, इसी डिस्ट्रिक्ट की है, तो लीस्ट पॉपुलेशन डेंसिटी, ठीक है, जनसंख्या घनत्व सबसे कम है। जनसंख्या घनत्व क्या होता है कि पर स्क्वायर किलोमीटर कितने लोग रह रहे हैं। दो वीडियो इन सेंट्रल स्कीम्स, क्या सेंट्रल स्कीम्स पे, अच्छा, पर स्क्वायर किलोमीटर कितने लोग रह रहे हैं, ठीक है, और इंडिया का कितना है, 382 है, इतने लोग रह रहे हैं पर स्क्वायर किलोमीटर। वैसे अगर हम देखें 325 था 2001 में, लेकिन अभी 2011 में कितना हो गया है? पहले तो आपको 2011 वाला याद रखना है, 2001 वाला तो बाद में याद रखना है, ठीक है। इनमें से कौन सा सही मैच नहीं है, not correctly matched आपसे पूछ रहा है। मिजोरम में हाईएस्ट चाइल्ड सेक्स रेशियो है, हाईएस्ट चाइल्ड सेक्स रेशियो बिल्कुल है, 971 हम लोगों ने पढ़ा था, सही है। हरियाणा में लोवेस्ट, बिल्कुल हरियाणा ओवरऑल भी लोवेस्ट है और चाइल्ड के मामले में भी लोवेस्ट है, ये भी सही है। केरल में हाईएस्ट लिटरेसी रेट है 94% है। नागालैंड में हाईएस्ट डेकनली ग्रो-, डेकनल ग्रोथ देखने को मिली, नहीं भाई, नागालैंड में तो हमें लोवेस्ट डेकेडल ग्रोथ रेट देखने को मिली थी, नेगेटिव में ग्रोथ रेट देखने को मिली थी माइनस जीरो पॉइंट फोर परसेंट। आगे बढ़ते हैं। फर्स्ट CENSUS ऑफ, वैसे ओवरऑल अगर हाईएस्ट डेकेडल ग्रोथ रेट अगर पॉपुलेशन की बात करेंगे तो कहाँ, मेघालय स्टेट की अगर बात करेंगे, ओवरऑल वैसे बात करेंगे तो दादरा नगर हवेली में तो मेघालय से भी ज़्यादा हमें देखने को मिला। कैसे आती था हवेली, ठीक। आगे nineteenth, first census of Haryana as a separate state, First census of Haryana as a separate state कब हुआ था? तो ध्यान रखना हरियाणा का अलग से एक CENSUS कंडक्ट करवाया गया था, एंड that was 1971 का census, option number D. As per census 2011 what was the child sex ratio in India? 2011 की जनगणना के अनुसार, अ, चाइल्ड सेक्स रेशियो कितना था? चाइल्ड सेक्स रेशियो अभी देखा था 919, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अगला है हमारा as per census 2011 in which of the following UTs the female population outnumbers the male population. इसका मतलब पता है, समझे आप? फीमेल पॉपुलेशन आउट नंबर्स का मतलब ये है कि कहाँ पे हज़ार मेल्स के लिए हज़ार से भी ज़्यादा फीमेल्स हैं, यही तो बात हो रही है। तो पुडुचेरी आंसर होगा ना 1037, ठीक है। यहीं पे तो था हमारा सेक्स रेशियो, अगर आपको याद आ रहा हो कि सबसे हाईएस्ट सेक्स रेशियो केरल का था, कितना था 1084, और यूटी में 1037 विद पुडुचेरी। और हाईएस्ट, सॉरी लोवेस्ट स्टेट की अगर बात करें तो हरियाणा, और लोवेस्ट अगर यूटी की बात करेंगे तो दमन और दीव यहाँ पे सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है 23, which of the following is the most literate district in India as per census 2011 के अकॉर्डिंग सबसे ज़्यादा लिटरेट कौन सी है? ये भी देखा था हम लोगों ने, मिजोरम की है ये, बताइए जल्दी से। और, अ, हाईएस्ट पूछा, लोवेस्ट भी बताइए जो एमपी की थी हमारी, कौन सी वो थी। तो क्या आंसर होगा यहाँ पे? सरचिप होगा जो मिजोरम की, और लोवेस्ट अलीराजपुर मध्य प्रदेश, ठीक है, अलीराजपुर मध्य प्रदेश। आगे बढ़ते हैं twenty fourth, which of the following pairs is not correctly matched. यहाँ पे सही मैच कौन सा नहीं है, जल्दी से पहचान है। चलो तो हाईएस्ट सेक्स रेशियो की अगर बात करें तो केरल होगा, लोवेस्ट सेक्स रेशियो बिहार नहीं हरियाणा होगा, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है और बाकी देख लेते हैं। हाईएस्ट डेंसिटी आपका दिल्ली में, दिल्ली के तो क्या कहने हैं ना, ग्यारह हज़ार दो सौ संतानवे इनके था नंबर। लोवेस्ट डेंसिटी आपका, लोवेस्ट पॉपुलेशन डेंसिटी तो यार अरुणाचल में होगा ना, तो ये भी गलत है कायदे से, तो ये भी गलत होगा, ये भी गलत होगा ना। अगर यूटी की बात करते हैं भैया तो अंडमान एंड निकोबार था जहाँ पे लोवेस्ट पॉपुलेशन डेंसिटी थी। ए से अंडमान निकोबार, ए से अरुणाचल, अरुणाचल टॉप पे होना चाहिए था, यहाँ पे 17 लोग रहते हैं पर स्क्वायर किलोमीटर, तो दो गलत हैं, दोनों ही गलत हैं आपके, दोनों ऑप्शन सही होंगे, B and D. Question number 25, as per 2011 का census population in the age group zero to six years, कितने क्वेश्चन टोटल 25 हो गए, 10 और क्वेश्चन बाकी हैं बस, ठीक है। Zero to six years in India total population. तो अच्छा आपसे ये पूछ रहा है कि जो हमारी ज़ीरो टू छः वाली पॉपुलेशन है वो पूरी पॉपुलेशन का कितनी प्रतिशत है, तो ये हमारी कितना होगा, 13.12% होगा, because हमने देखा था ये पूरी पॉपुलेशन वन पॉइंट सॉरी कितना 158.5 मिलियन थी ना टोटल पॉपुलेशन, तो ये, अ, इसका 13.12% होगा। Which of the following pair is not correctly match, again करो जल्दी से, not correctly पूछा है।
और भाई sit straight and deep breathe वाली फिलोसफी अब तो इनको नहीं भूलनी है। जो लोग एकदम टेढ़े होके बैठे हुए हैं एकदम सीधे बैठ जाएंगे और डीप ब्रीथ ले लेंगे। चलो तो district with highest sex ratio, district with highest sex ratio Mahe Puducherry, बिल्कुल हमने देखा था पुडुचेरी में सबसे ज़्यादा सेक्स रेशियो है और डिस्ट्रिक्ट में भी यही टॉप पे था। लोएस्ट सेक्स रेशियो दमन और दीव, और इसका दमन में सबसे ज़्यादा दमन हुआ था, ठीक है, ये भी सही है। District with highest child sex ratio Lahaul and Spiti Himachal Pradesh, सही है। District with least sex ratio Karnal Haryana, Haryana तो है लेकिन ये झज्जर हरियाणा है ना कि करनाल हरियाणा, ठीक है, तो इसलिए गलत हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन है एज पर 2011 का census Indian city with highest population कौन सी सिटी है? तो मैंने बताया था कि अगर डिस्ट्रिक्ट पूछ लेगा तो कौन सी होगी आपकी, महाराष्ट्र की कौन सी, थाने होगी, और यहाँ पे अगर सिटी पूछ लेगा तो मुंबई होगी, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है 29, the Indian state with lowest density of population according to 2011 का CENSUS, lowest density of population, तो क्या आंसर हो जाएगा? अरुणाचल 17 है, और वैसे अगर बा-, बात करेगा तो अंडमान एंड निकोबार हो जाएगा हमारा आंसर, ठीक है, अंडमान निकोबार में 46 है डेंसिटी। हाईएस्ट बात करेगा डेंसिटी बिहार में, यूटी बात करेगा दिल्ली में, दिल्ली का यूटी, अ, बिहार से भी 10 गुना है। Which state has recorded the highest child sex ratio in state? Highest child sex highest sex ratio, child नहीं सेक्स रेशियो, तो आंसर क्या होगा? केरल। कितना है? 1084। ठीक, आगे बढ़ते हैं। Which of the following is wrong, कौन सा गलत है? स्टेट और सेक्स रेशियो, स्टेट और सेक्स रेशियो में कौन सा गलत है? केरल का तो सही है, ठीक है, हरियाणा का गलत हो जाएगा। अब देखो हमने सारे तो पढ़े नहीं यार, लेकिन फिर भी हम इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं सही से, क्योंकि हरियाणा का तो 879, 893 नहीं होगा, तो इस तरह से क्योंकि हमने दो के पढ़े हैं हरियाणा के और केरल का हमने से अच्छे से पढ़ा है, तो इसलिए इसको हम गलत मतलब कर सकते हैं इस क्वेश्चन को। 32, as per census 2011 population growth rate for the period इतना क्या रहा पॉपुलेशन ग्रोथ रेट? तो एनुअल देखा था 1.64% था और, uh, डेकेडल इतना था। हाईएस्ट और लोवेस्ट बता दो, हाईएस्ट डेकेडल ग्रोथ रेट कब देखने को मिला था और लोवेस्ट कब देखने को मिला था? हम्म? तो हाईएस्ट हमने देखा था 1961 से लेकर 71 वाला जो CENSUS हुआ था उसमें, और लोवेस्ट हमने को देखने को मिला था 1911 से लेकर 21। तो अभी जो 1921 है उसको ईयर ऑफ ग्रेट डिवाइड बोलते हैं। फिर उसके बाद हमने क्या मचाया था एकदम ये लो back to back. 33, which state has become the most, uh, densely populated state with 1102, uh, persons per square kilometre? हम्म, कौन सा है हमारा मोस्ट डेंसली? तो वेस्ट बिहार होगा इसका ऑप्शन, ठीक है। वैसे तो ये 1106 होगा, बट I think ये प्रोविजनल CENSUS के अकॉर्डिंग लिखा होगा डेटा। इसके बाद बिहार के बाद अगर पूछ लेगा ना अगर कभी बिहार ना मिले ऑप्शन में। और एक चीज़ अभी मुझे तुम्हें बतानी, जो लोग जा रहे हैं ना, कुछ लोग जा रहे हैं अभी, अभी से जाने का कार्यक्रम शुरू कर दिए कि आप तो ख़त्म हो गए दो तीन क्वेश्चन और बाकी, इसी तुम कुछ लास्ट में रखते हैं, अब पक्का कुछ लास्ट में कुछ ना कुछ ऐसा रखेंगे <laughs> जो छोड़ के जाता है उसका कुछ छूटना भी चाहिए। तो आंसर क्यों ऐसे मेरे को छोड़ के चले जाते हुए, साथ में विदाई लेंगे। Thirty fourth, density of population is defined as the number of person per square. तो मिलीमीटर, सेंटीमीटर, डेसीमीटर, किलोमीटर, है ना। चलो आगे देखते हैं। Thirty fifth, the population of India has increased by more than how many million during the decade 2001 से 11, मतलब कितना इंक्रीज हुआ है। तो ये हमने देखा था, हमने पूरा ब्राज़ील ऐड कर दिया था 181 मिलियन के साथ, है ना, मतलब पूरा ब्राज़ील तो नहीं लेकिन ब्राज़ील थोड़ा ही कम था, ठीक है। Thirty seventh, which statement is false about the census 2011, करिए जरा कौन सा गलत है। हम्म, अभी बताएंगे। कास्ट बेस्ड CENSUS बताना था आप लोगों को, थोड़ा सा कास्ट बेस्ड CENSUS हो सकता है कुछ क्वेश्चन पूछ ले तो अभी देख लेंगे, ठीक है। चलो हम्म, तो अभी करते हैं। इंडिया पॉपुलेशन डेंसिटी 382 सही है, आफ्टर the nineteen three eighty two होगी ना, हाँ बिल्कुल सही, क्योंकि 2001 में 225 थी, अभी 382 है, कोई दिक्कत नहीं। After 1991 census was the, the highest sex ratio has been, uh, 2011, ये गलत होगा, ठीक है। 1991 से ये बोल रहा है कि सेक्स रेशियो इंडिया का इम्प्रूव ही कर रहा है, जबकि ये गलत है, ठीक है। ये लिखा है कि हैज़, uh, हाईएस्ट, अच्छा अच्छा सॉरी सॉरी, मतलब इम्प्रूव नहीं, फिर भी गलत ही है, मतलब ये लिख रहा है कि 2011 में हाईएस्ट आता, ना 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 ना, हाईएस्ट तो अगर आप 1951 का देखोगे जाके CENSUS उठा के, मुझे एग्जैक्टली तो डेटा भी याद, याद नहीं आ रहा, लेकिन उन्नीस सौ इक्यानवे में अभी के कंपैरिजन में बहुत ठीक था, अभी के कंपैरिजन 2011 का, तो ऐसे ये गलत हो जाएगा आपका, ठीक है। बाकी सही है, 2001 से लेकर 11 तक का देखें तो फीमेल की लिटरेसी रेट इंक्रीज हुई है, और Arunachal Pradesh has highest rural population in percentage, highest population in terms of percentage, इसका आंसर तो यार हिमाचल प्रदेश होना चाहिए, तो ये भी गलत है कायदे से तो, ठीक है। ये आपका हिमाचल प्रदेश होगा, तो इसमें भी हम दो ऑप्शन रख सकते हैं, बी एंड डी, ठीक है। According to census 2011 the correct descending order, second last question है आपका ये, the correct descending order of states in terms of density. तो डेंसिटी के हिसाब से हमें पता है कि भाई बिहार की सबसे ज़्यादा, then West Bengal की, then Kerala की, तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे सही है यार, दो दो ऑप्शन सेम ही है, दो दो ऑप्शन सेम है ना बिहार, हाँ दो ऑप्शन सेम है, तो थोड़ा सा यार देख लो, थोड़ा सा क्या है ना लास्ट में जल्दी जल्दी में क्वेश्चन बनाने पड़े थे, sorry for that. And the last question है, अच्छा क्वेश्चन है, स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन है, करिए।
चलो तो एक एक करके कर लेते हैं। A person who can only read but can not write is not defined literate, बिल्कुल सही है, रीड भी होना चाहिए, राइट भी होना चाहिए, सात से, अ, ऊपर होना चाहिए, और किसी भी लैंग्वेज मतलब जो बाईस लैंग्वेजेस हैं शेड्यूल एट शेड्यूल में, तो उसमें से समझ होनी चाहिए, ठीक है। तो किसी में लिखेगा रखेगा तो कौन सी आठवीं शेड्यूल में जो बाईस लैंग्वेजेस है उनमें से कोई एक। Children below six years of age are not taken, बिल्कुल सही है, यानी वन एंड टू तो होगा ही होगा ही, तो हट गए। तीन और चार में कोई एक होगा, देख लेते हैं, ठीक। For the purpose of, uh, census, a person is deemed literate if he or she can read and write with understanding in any of the twenty-two languages mentioned in the eighth schedule of the Constitution. The fact that a district has attained hundred percent literacy does not mean that the entire population of the district is literate. Hmm, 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 hmm. क्या लिखा हुआ है ये कि the fact that a district has attained hundred percent literacy does not mean that the entire population in the district is literate. बात तो ये भी सही है, तो उस हिसाब से तो वन टू थ्री फोर होना चाहिए। हम्म, पर्सन कैन पहला तो सही है, ठीक है। हम्म, a person who can only read but cannot write is not defined literate, is not defined literate. I think पहले वाले में ही दिक्कत है, पहला वाला नहीं होगा यहाँ पे, ठीक है, because अगर वो सिर्फ रीड भी कर सकता है, ठीक है, जितना मुझे याद आ रहा है that is कि रीड भी कर सकता है तो भी वो लिटरेट कहलाएगा, ठीक है। तो राइट वाला यहाँ पे a person who can only read but can not write is not defined literate, ये वाला गलत होना चाहिए मेरे हिसाब से, तो यहाँ पे आंसर टू थ्री फोर होगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी आंसर होगा यहाँ पे, ठीक है। ये चीज़ ध्यान रखना, person who can only read भी कर सकता है ना और बेसिक अंडरस्टैंडिंग रखता है in any of the languages, तो उसको हम लिटरेट बोलते हैं। राइट ऐसा नहीं कि अगर राइट कर लेगा तो उसको हम लिटरेट कंसिडर नहीं करेंगे, लेकिन अगर सिर्फ रीड भी कर लेता है तो भी उसको हम लिटरेट मान लेते हैं, ठीक है। और उसी हिसाब से seventy four point zero four percent literacy rate निकल के आई, नहीं तो I think लिखवा के देख लेते तो फिर तो और ही कम होती है ना। टू थ्री एंड फोर होगा, ही होगा, ठीक है, ऑलराइट। हम्म, चलिए, तो हमारा यहाँ पे सेशन होता है ख़त्म, because हमारे सारे क्वेश्चंस भी होते हैं यहाँ पे ख़त्म। अब यहाँ पे एक चीज़ मुझे आपको बतानी है, that is caste based census, आपने नाम सुना होगा अभी, ठीक है। दो पॉइंट गलत है, अब not taken, children about seven years of age are not taken into consideration even if they are, Okay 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 B भी गलत होगा यहाँ पे, तो बी तो गलत है, करेक्ट पूछा ना, चिल्ड्रन बिलो, ओके बिलो है ना, तो ये तो गलती हो, मतलब children below seven are not taken, ये तो सही होगा ना, सात से ऊपर ही होते हैं। दूसरे में क्या दिक्कत है, दूसरे में कोई दिक्कत नहीं है। For the purpose of census a person is deemed literate if he or she can read and write with understanding in any of the, सही है, ये तो सही है, ठीक है। Read and deemed literate if he or she can read and write with understanding. तो मेन अगर मुझे चुनना है, मतलब एक को क्योंकि हटाना है, और ये थिंक प्रीवियस ईयर का ही है जितना मुझे याद आ रहा है, ठीक है, तो फिर मैं फर्स्ट को ही हटाऊंगा, ठीक है। Person who can only read but can not write is not defined literate, उसको भी हम लिटरेट ही कैटेगरी में रखते हैं, ठीक है। कास्ट बेस्ड CENSUS आपने न्यूज़ में सुना होगा, तो क्वेश्चन आपसे ये बन सकता है कि first state caste based CENSUS का मतलब होता है, मतलब स्टेट अभी तक तो वो नेशनल लेवल पे एज सच नहीं होता कि सिर्फ कास्ट के बेसिस पे, तो स्टेट अपना अलग से अब करना स्टार्ट कर रहे हैं। जैसे कि फर्स्ट स्टेट जिसने कि कास्ट बेस्ड CENSUS किया है, जहाँ पे मतलब ये देखने के लिए कि कितनी बैकवर्ड क्लासेज है मेनली उसके स्टेट में, ठीक है, लेटेस्ट में भी, क्योंकि 2001 के बाद तो अभी CENSUS हुआ नहीं है जो 2021 में होना था। तो इन लोगों ने जैसे बिहार बना है पहला राज्य, और दूसरा बना है, ये मैं आपको कल पढ़ाऊंगा, आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश ने ही अभी, अ, भीमराव अंबेडकर की सबसे बड़ा स्टैचू पूरे वर्ल्ड में अगर मैं बात करूं तो सबसे बड़ा स्टैचू आंध्र प्रदेश में इनॉग्रेट किया है, आंध्र प्रदेश में। और इस ये स्टेट बनेगा सेकंड स्टेट इंडिया का जो कि कास्ट बेस्ड CENSUS करने वाला है, ठीक है। ऑलराइट, तो यहाँ पे हमारा सेशन आज का लेक्चर होता है ख़त्म। तो I hope सारी चीज़ें आपको क्लियर हो गई होंगी। अब किसी को अगर कोई डाउट है तो पूछ सकता है। क्या चीज़? ओवरऑल फिफ्टीन ईयर्स कंसिडर किया जाता है, पंद्रह साल। हमारे इंडिया में, अ, सात साल है, ओवरऑल पंद्रह साल कंसिडर किया जाता है। बाकी मैं इस क्वेश्चन को एक बार और देख लूँगा, एक बार और रिव्यू कर लूँगा कि कुछ वैसे तो मिस्टेक नहीं हुई, लेकिन मुझे लग तो नहीं रहा कि कोई ऐसी मिस्टेक है। सर क्या ये वीडियो रहेगी यूट्यूब पे? संगीता जी हाँ रहेगी ये वीडियो भी यूट्यूब पे। रीज़न इसका ये है क्योंकि इसकी डिमांड करी गई थी अलग से कि भाई ये वीडियो अलग से होनी चाहिए, एंड because static GK की ऑलमोस्ट सारी वीडियोस फ्री हैं यूट्यूब पे, तो ये भी रहेगी अवेलेबल। बैच में भी अपलोड हो जाएगी एंड इसके नोट्स भी बैच में मिल जाएंगे, तो आपको बना लिए तो ठीक है, नहीं तो नहीं बनाए तो कोई दिक्कत नहीं है, आपको मिल जाएंगे नोट्स। आज की इंग्लिश के, अ, में जिसको नोट्स चाहिए बताओ। थर्टी सेवन क्या चीज़? थर्टी सेवन क्या दिक्कत है?
इसमें ये होगा कि भाई nineteen sir S S C J के लिए, गुरु जी S S C J के लिए क्या? क्या भाई एस एस सी जे के लिए? हम्म? सर क्वेश्चन इसमें क्या दिक्कत है? After ninety okay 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 ये नाइनटीन नाइन्टी वन है, मुझे लगा नाइनटीन फिफ्टी वन है, ठीक है तो फिर डी होगा, ठीक है। अगर 1951 होता ना देन ये गलत होता बिकॉज़ 1951 में हाईएस्ट था, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे फिर सही हो जाएगा अगर ऐसा है तो। मुझे लगा 1951 है, ठीक है, 1991 दिया हुआ देन तो ये हाईएस्ट है अगर 1991 से करेंगे बिकॉज़ 1991 के बाद 2001 में हुआ देन 2011 में 2011 में बिल्कुल ठीक है, ठीक है, फिर तो ठीक है अगर बात करें तो हम्म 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 नाइनटीन फिफ्टी वन में हाईएस्ट है, मुझे लगा यार नाइनटीन फिफ्टी वन लिखा हुआ, नाइनटीन नाइन्टी वन है। वैसे अगर हम बात करें तो फिर नाइन फोर्टी थ्री है ना अभी तो, और 2001 में भी तो कम ही था, 2001 में तो नाइन थर्टी थ्री था और 2011 में नाइन फोर्टी थ्री बढ़ा है, उससे पहले भी 1991 से भी बढ़ा ही है, 1951 में देन हाईएस्ट था, तो अगर 1991 से लिखा है तो बिल्कुल ये सही है, गलत पूछा तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। सर ऑप्शन फोर कैसे, ऑप्शन फोर कौन सा, किस क्वेश्चन का? इधर मेरा कमेंट नहीं देख रहे हैं। सर स्टैटिक जीके के लिए बैच 2.0 में भी क्लास होता ना, मतलब हाँ होगा, मतलब ये आप पूछ रहे होगा, बिल्कुल होगा स्टैटिक जीके के लिए, अब ऐसा मत समझना कि नहीं होगा, वो होगा उसके लिए भी अलग से। सर ब्रेकअप हो गया, अच्छा तो जोड़ लो भाई, हो गया तो क्या कर सकते हैं। Travis beat the heat government site में रीड एंड राइट दोनों बोला है, मैंने भी रीड एंड राइट दोनों बताया था। अब कंसिडरिंग कि यार यहाँ पे ऐसे ऑप्शन रखे हुए हैं कि जहाँ पे हमें एक को गलत कंसिडर करना ही पड़ेगा, तो फिर मैं इसलिए मैंने फर्स्ट को किया। और मुझे पता है एक बार मुझे इस क्वेश्चन को रिव्यू करना पड़ेगा कि यार ये सही है, मतलब कि इसमें कोई टाइपो तो नहीं हुआ है, क्योंकि है तो पहला भी सही अगर देखें तो उस हिसाब से, क्योंकि रीड एंड राइट दोनों हैं। और ये मैं मैंने आपको शुरू में भी बताया था जब मैंने लिटरेसी रेट के बारे में बताया था, तो ये क्वेश्चन में थोड़ा सा स्टार मार्क लगा लो, ठीक है, इसको थोड़ा सा मुझे देखना पड़ेगा कि ये कैसा क्या है। ये कैसे सही है? The fact that a district has attained hundred percent literacy doesn't does not mean that entire population in the district is literate. इसका मतलब ये है कि जो भी डेटा इकट्ठा किए जाते हैं तो ऐसा नहीं है कि जैसे मान लो ये डिस्ट्रिक्ट है तो डिस्ट्रिक्ट हर एक बंदे से लिटरेसी रेट चेक करवाई गई। एक कुछ ग्रुप ले लिया जाता है और उसके बाद डेटा को जनरलाइज कर दिया जाता है कि भाई यहाँ पे अगर नाइन्टी परसेंट लोग, सौ लोगों को बुलाया एक गांव से मान लो, अब ऐसे तो है ना गांव में जाया जा रहा, हर एक गांव बुलाया मान लो, यहाँ पर जो डिस्ट्रिक्ट की बात हो रही है मैं आपको गांव का एग्जाम्पल दे रहा हूँ कि सौ लोगों को बुलाया, अब वो लोग उसमें से नब्बे लोग पढ़े लिखे निकले, नाइन्टी परसेंट, ठीक है, या फिर मान लो सारे पढ़े लिखे निकले, सौ सौ के सौ निकले, ठीक है। अब ऐसा तो है नहीं कि गांव में सारे लोग पढ़े लिखे होंगे, हो सकता है पाँच दस ऐसे हों कि जिनको ना पढ़ना लिखना तो लेकिन उन्होंने CENSUS में पार्टिसिपेट नहीं किया, ठीक है, तो ये मतलब है उसका। शेड्यूल टेन क्यों नहीं लग रही है बिहार में जबकि पार्टी चेंज कर रहे हैं गुरुजी? तो गुरुजी आपके क्वेश्चन का आंसर ये है कि अभी तो I think Nitish ji ने अनाउंसमेंट तो करी नहीं है, और टू बाई थर्ड मैंने आपको एक्सेप्शन बताया था नाइन्टी फर्स्ट अमेंडमेंट के तहत यह था कि अगर टू बाई थर्ड पार्टी के मेंबर्स छोड़ के जाते हैं तो उसको फिर स्प्लिट नहीं, वो उसको मर्जर कंसिडर किया जाता है कि भाई इतने सारे लोग अगर पार्टी को छोड़ के गए तो मतलब है कि इस पार्टी में कुछ दिक्कत थी, तो इसलिए इसको मर्जर कंसिडर किया जाता है। यही केस हुआ था महाराष्ट्र में भी, वो एक्सेप्शन अपवाद नाइन्टी फर्स्ट अमेंडमेंट से इस एक्सेप्शन को ऐड किया गया था। चलिए कल मिलते हैं। ग्यारह सौ और one zero nine nine batch में अंतर क्या है सर? सर आपकी एक रिकॉर्डेड है और एक लाइव है, ठीक है। एक तो रिकॉर्डेड बैच है जो उसमें सारे सब्जेक्ट हो चुके हैं फिजिक्स के कुछ लेक्चर छोड़ के, वो जो कि अब अगले वीक में हो जाएंगे, तो पूरा कंप्लीट है वो बैच और ठीक है सब कुछ। और एक जो है जो रिकॉर्डेड उसमें लिखा होगा, ठीक है, और एक जो है जो टू पॉइंट ओ लिखा होगा तो वो अभी रनिंग में बैच है। तो उसमें जो क्लासेज हैं रिकॉर्डेड वाले में, जो पिछले वाले बैच में हुई थी वो सारी वो क्लासेज हैं, और इस वाले बैच में जो अभी चल रही हैं क्लासेज जो हम लोग शाम को करते हैं साढ़े छः बजे वाली, तो वो अपलोड हुआ करती हैं, ठीक है, वो अपलोड होती हैं उसमें। तो अगर आपका टारगेट सी जी एल दो हज़ार चौबीस है तो मैं अभी वाले को कंसिडर करूँगा कि अभी वाला आप किया करो, वो ज़्यादा बेटर रहेगा, है ना। सर नॉर्थ ईस्ट दिल्ली की छत्तीस हज़ार पॉपुलेशन डेंसिटी, हाँ यश वही मैं बता रहा था, मुझे एग्जैक्ट डेटा तो याद नहीं आ रहा था, I think छत्तीस हज़ार भी एग्जैक्ट तो नहीं है, एक्यूरेट तो नहीं होगा, लेकिन हाँ रफली छत्तीस हज़ार ही है, बहुत ज़्यादा है वहाँ की पॉपुलेशन डेंसिटी। एक्ट वाली वीडियो जी के रिकॉर्डेड में बिल्कुल मुझे पता है, कल भी स्टूडेंट ने बोला था, तो करवाते हैं उसको, है ना। हम्म, आकांक्षा, सत्याकी, सौरभ सर ये polity class enough for UP police sub inspector. Saurabh थोड़ा सा हाँ मतलब इनफ है बिल्कुल है, लेकिन उसमें कुछ एक्ट वगैरह आ जाते हैं ना, I think C R P C I P C से भी कुछ क्वेश्चंस बन जाते हैं। अब तो वो नो मोर मतलब रहे नहीं, ठीक है, वो रिप्लेस किए जा चुके हैं हमारे जो तीन नए बिल आए, बट उनसे भी क्वेश्चन आते हैं, तो वो हम लोगों ने पॉलिटी में नहीं कवर किया क्योंकि वो एसएससी में नहीं पूछता। बाकी जो है fundamental right, fundamental duty, D P S P जितना वो कंपोनेंट होता है वो पूरा, उसमें आपको कोई दिक्कत लेने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। सारी चीज़ें इनफ है। अब देखो ना इतने सारे, वही कल स्टूडेंट ने बहुत कॉल की कि मतलब सर इसके लिए इनफ, उसके लिए इनफ है, डी एस एस बी का है उसके लिए अलग से पढ़ा दीजिए, इसके लिए अलग से पढ़ा दीजिए। अरे अभी ई पी एफ ओ का एग्जाम हुआ था ना, ई पी एफ ओ का all India rank four six eleven डाले थे ना स्क्रीनशॉट मैंने टेलीग्राम पे, ठीक है, आप ही में से हैं, बैच में से ही फोर सिक्स इलेवन ये सब।
अभी आने दीजिए आईबी का भी रिजल्ट, और बीच में अभी और भी एक एग्ज़ाम हुआ था आई थिंक किसका, ईएसआईसी का, किसका एक और हुआ था, इतने सारे एग्ज़ाम हुए हैं, ठीक है। अभी दिल्ली पुलिस का रिजल्ट आया, इतने सारे, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि अलग से आपको कुछ करना है, कायदे से करो और सारी चीज़ों को रिविजन करते रहो, कोई कुछ एक्स्ट्रा करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। Please tell the benefits of caste based census exploring life. Benefit ये होता है कि भाई हमें पता चल जाता है कि गवर्नमेंट को पॉलिसी बनाने में हेल्प करती है, जैसे CENSUS भी है तो गवर्नमेंट को पॉलिसी मेकिंग में हेल्प होती है कि भाई इतनी इस सेक्शन पॉपुलेशन के पास, <laughs> लेकिन गवर्नमेंट को वोट लेने में भी थोड़ी हेल्प मिलती है कि अच्छा यहाँ पे ये इतना परसेंट पॉपुलेशन है इस कम्युनिटी का, तो इसको टारगेट करना चाहिए, इसका मतलब, ठीक है, तो वो टारगेटिंग में हेल्प मिलती है। हिटलर का दामाद, ठीक है, समझ गए। हम्म, चलो भाई thank you. दो घंटे हो गए, हाँ दो घंटे तो पूरे तो नहीं हुए, अभी आधा घंटा बाकी है, है ना। सिक्स सेवन फोर्टी फाइव तक हुआ था ना हमारा क्लास, मतलब सिक्स फिफ्टीन पे स्टार्ट हुआ था, सेवन फोर्टी फाइव तक हुआ, तो डेढ़ घंटा हुआ ना। चलो thank you भाई, मिलते हैं कल करंट।